हेलो एवरीवन, कैसे सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। Welcome back to the channel. और हमारा जो ये हमारा प्यारा सा क्रैश कोर्स चल रहा है क्लास टेन का, ठीक है, हमारा दो बार रिपीट हो गया। तो ये जो क्रैश कोर्स चल रहा है इसके अंदर जो लाइफ प्रोसेस का वीडियो है वो थोड़ा सा मिसिंग चल रहा था, तो अब हम आज बात करने वाले हैं लाइफ प्रोसेस की। आज वन शॉट के अंदर हम ये लाइफ प्रोसेस जो है वो खत्म करने वाले हैं। तो जिस भी बच्चे ने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा इस चैप्टर को लेकर, वो आज ये वीडियो देखकर इस चैप्टर को लेकर काफी अच्छा आइडिया जो है वो ले सकता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के, क्योंकि एक क्रैश कोर्स हम लोग ज्यादा बिल्कुल भी टाइम पास नहीं करेंगे। ठीक है, कुछ चीजें मैं बता दूं कि हम आज लाइफ प्रोसेस पढ़ रहे हैं जिसके अंदर हम लोग सारी चीजें पढ़ेंगे इस चैप्टर को लेकर। इसी के साथ साथ भाई साहब, जिसने भी अभी तक padhle के एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है, ठीक है, इंस्टॉल करने की जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस पूरे चैप्टर के आपको एक प्रॉपर टेस्ट इस ऐप के अंदर जो है, यानी कि padhle की ऐप के अंदर जो है वो देखने को मिलेगी। अब एप्लीकेशन के अंदर ऐसा नहीं है कि आपको बस टेस्ट देना है, क्वेश्चन मार्क करना है, अपने हिसाब से चल रहा है। एक प्रॉपर टेस्ट है जहां पर टाइमर चलेगा। अगर आपको लगता है कि आपको क्वेश्चन नहीं आता तो आप उसको स्किप कर सकते हो। ठीक है, अगर आपको लगता है कि आपको आपका क्वेश्चन गलत है तो आप बाद में जाकर, मतलब ऐसा है कि आपको प्रॉपर तरीके से अपनी एक्यूरेसी पता चलेगी। जैसे ही आपका टेस्ट खत्म होता है उसके बाद में आपको पता चलेगा कि आपकी क्या रैंक है। ठीक है, जितने भी बच्चों ने दिए उसमें से आपकी कितनी रैंक है, ठीक है, उस पर्टिकुलर डे में। इसी के साथ साथ आप जो है आपने कौन से क्वेश्चंस में गलतियां की है, कौन से क्वेश्चंस आपके सही थे, कितना समय आपने लगाया किसी एक सही आंसर को देने में, या फिर कितना समय आपने गलत आंसर देने को लगा दिया, ठीक है, ये सब आपको इसके अंदर पता चलेगा। ठीक है, तो इस लेवल की क्विज आप लोगों के लिए बनाई गई है, वो भी कंप्लीटली फ्री हमारी padhle की एप्लीकेशन के अंदर। ठीक है, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आ, इसी के साथ साथ मैंने एक और चीज तुमको बता रखी है कि जिसको भी डाउट होता है वो जो है मुझे इंस्टाग्राम पर जो है टैग कर सकता है, ठीक है, और अपनी स्टोरीज के थ्रू जो है मुझसे क्वेश्चन पूछ सकता है। अगर आप तुम चाहो तो padhle को भी टैग कर सकते हो, पर उसके साथ साथ मुझे टैग करना भी मत भूलना, क्योंकि आ, मैं उससे तो है वो देख पाता हूँ डायरेक्टली, और डायरेक्टली मेरे हैंडल से जो है वो तुम्हें रिप्लाई कर पाता हूँ। ठीक है, बहुत बढ़िया। और जिसने मुझे फॉलो नहीं किया वो फॉलो जाकर कर सकता है, ताकि तुम स्टोरीज में मुझे अपना डाउट जो है वो पूछ सको। ठीक, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं, चालू करते हैं। हमारा ये चैप्टर बहुत ईजी और सरल सा चैप्टर है, लेंदी है, टफ नहीं है। ठीक है, what are life process? तो भैया लाइफ प्रोसेसेस सेल्फ एक्सप्लेनेटरी चीज है। The processes that are necessary for an organism to stay alive are alive are called life processes. एक इंसान के जीवित रहने के लिए भाई जो हमारा ये जीवन चल रहा है वो किन प्रोसेसेस के कारण चल रहा है, तो इन प्रोसेसेस के कारण चल रहा है, इसलिए इन्हें लाइफ प्रोसेसेस कहा जाता है। अगर ये नहीं होंगी तो एक मनुष्य का, एक इंसान का जीवित रहना, it is impossible for a person to stay alive. ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये हो गया आपका न्यूट्रिशन हो गया, रेस्पिरेशन हो गया, डाइजेशन हो गया, ठीक है। ये जो आपकी कुछ चीजें हैं, ये जो आपकी कुछ चीजें हैं, ये सारी की सारी आपकी life processes के अंदर आती है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे, शुरुआत करेंगे न्यूट्रिशन के साथ में, ठीक है। हम सबने सुन सुन रखा है he is a nutritionist या फिर she is a nutritionist, या फिर हमारे लिए न्यूट्रिशन का जो इंपॉर्टेंस है वो बहुत ज्यादा होता है। तो ये न्यूट्रिशन होता क्या है वो समझ लेते हैं हम लोग पहले। The process by which the living organisms receive and utilize the food materials necessary for their survival, growth and repair of worn out tissues is called nutrition. So basically वो प्रोसेस जिससे कि आप खाना ऑब्टेन करते हो और उसको यूटिलाइज करते हो। यूटिलाइज किस चीज के लिए हम उसको करते हैं? भाई हम तो खा लेते हैं, हमारी बॉडी उसके बाद में उसको यूटिलाइज करती है बड़ी ही चालाकी से। किस चीज के लिए यूटिलाइज करती है? तो हमारे सर्वाइवल के लिए। हमको पता है कि अगर हम ज्यादा दिनों तक भूखे रहेंगे तो it is not possible for a human to stay alive, ठीक है। अगर हम बहुत समय के लिए भूखे रहेंगे तो ठीक, इसका ये मतलब है कि सर्वाइवल के लिए यानी कि जीवित रहने के लिए हमको खाना खाना इंपॉर्टेंट है। ग्रोथ के लिए हम कहते हैं ना कि खाना नहीं खाएगा तो तंदुरुस्ती कैसे आएगी, खाना नहीं खाएगा तो हेल्दी कैसे रहेगा, ठीक है। तो वो हमारी ग्रोथ के लिए हम अच्छी तरीके से रह पाए उसके लिए। Repair of worn out tissues होता है, हमारी बॉडी के अंदर कुछ टिश्यूज ऐसे वॉर्न आउट होते हैं तो उनको रिपेयर कैसे किया जाएगा, ये सब चीजें, इन सब के लिए न्यूट्रिशन एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले करता है। कभी कभी ऐसा होता है ना कि किसी के अंदर विटामिन डी की कमी है, किसी के अंदर विटामिन सी की कमी है। कभी कभी हमें डॉक्टर्स कुछ फूड, मतलब ऑफकोर्स वो तो एक अलग चीज हो गई, पर डॉक्टर्स कभी कभी हमें कुछ बताते हैं कि आप ये खाना स्टार्ट करो या फिर आप ये पीना स्टार्ट करो, तो वो क्यों है? ताकि एक पर्टिकुलर डेफिशिएंसी को मीट किया जाए। ऐसा बहुत बार हमने सुना भी होगा, ठीक है। तो ये वही चीज़ है सारी। पर अगेन न्यूट्रिशन की जब हम बात करते हैं प्रॉपर बेसिक डेफिनेशन की, जो हमारी बुक के लिए और हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाती है वो ये है, the process by which living organisms receive and utilize the food, ठीक है। बहुत बढ़िया। किस चीज के लिए? तो हमारे सर्वाइवल के लिए, ग्रोथ के लिए और बाकी सारी चीजों के लिए। अब न्यूट्रिशन के अंदर ना दो कैटेगरीज आती हैं, सीधा शुरुआत करेंगे हम लोग। पहला है इसमें ऑटोट्रॉफिक और दूसरा है हीटरोट्रॉफिक। ये क्या है? ये मोड ऑफ न्यूट्रिशन है दोनों, ठीक है। ऑटोट्रॉफिक और हीटरोट्रॉफिक ये दोनों क्या है? दोनों मोड ऑफ न्यूट्रिशन है। जैसे कि अगर तुमको पता होगा जो कार्स होती हैं, जो ऑटोमेटिक कार्स होती हैं, उनके अंदर अलग अलग मोड्स होते हैं, ठीक है। किसी मतलब अलग अलग जो मोड्स होते हैं उसमें होता है आपका नॉर्मल इको मोड होता है, फिर एक स्पोर्ट्स मोड होता है, ठीक है। वैसे ही ये अलग अलग मोड्स हैं न्यूट्रिशन के, ऑटोट्रॉफिक और हीटरोट्रॉफिक। अब ऑटोट्रॉफिक का क्या मतलब है भाई साहब? ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में जो है आपकी ऐसे ऑर्गेनिजम्स आते हैं जो कि अपना खाना खुद बना सकते हैं। ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि अपना खाना खुद बना सकते हैं, वो एबल है, इतने केपेबल हैं कि वो अपना खाना खुद बना ले, उन्हें हम कहते हैं ऑटोट्रॉफ्स, या फिर उन्हें हम कहते हैं ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो है से जो है वो खाना ऑब्टेन करते हैं। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल सबको पता है, क्या है भैया? ग्रीन प्लांट्स, है कि नहीं? सबको ने बचपन से पढ़ रखा है कि green plants make their own food by the process called photosynthesis, है कि नहीं? बहुत सही।
हीटरोट्रॉफिक, हेटेरोट्रॉफिक जो भी तुम बोलो, इसके अंदर कौन से ऑर्गेनिजम्स आते हैं? भाई सीधी सी बात, हम जैसे लोग, ठीक है, जो कि खाना नहीं बना सकते खुद से। खाना पकाना और खाना बनाने में फर्क होता है। तुम बोलोगे भैया मुझे तो ये सब्जी आती है, मुझे तो वो आता है, मुझे मैगी बनाना आता है। मेरी जान में उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, उसको तो खाना पकाना बोलते हैं, ठीक है। वो जो मैगी आई है या फिर वो जो वो जो खाना, जो रोटी हम खा रहे हैं, क्या वो हमने खुद ने बनाई है? नहीं ना, ठीक है। ग्रीन प्लांट्स को कैसे होता है कि वो खुद ही सब कुछ करके, खुद ही खाना बना के, खुद ही उसको कंज्यूम करते हैं। हीटरोट्रॉफिक के केस में कैसा होता है कि जो भी हीटरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन के अंदर आते हैं वो अपना खुद का खाना नहीं ऑब्टेन कर सकते हैं, वो किसी दूसरे पर डिपेंडेंट रहते हैं अपने खाने के लिए, ठीक है। इसके अंदर आता है होलोजोइक मोड ऑफ। अब हीटरोट्रॉफिक के अंदर ही और तीन कैटेगरीज आती है, पहला है होलोजोइक, दूसरा है सेप्रोफाइटिक और तीसरा है पैरासाइटिक, ठीक है। एक एक करके हम लोग समझते हैं। Autotrophic of course green plant, जैसे कि हमने बात कर ली। होलोजोइक का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल कौन सा है? हम ह्यूमंस, ठीक है। आपको बुक के अंदर अमीबा भी देखने को मिलेगा, वो एक छोटा सा पोर्शन है, उसको जरूर से एक बार रीड कर लेना। वो इतना छोटा और इतना सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि उसको समझाने में अगर हम इसमें ऐड करेंगे तो लेक्चर जबरदस्ती लंबा बनेगा, इसलिए मैंने जो है उसको थोड़ा सा एक्सक्लूड किया है ताकि तुम वो एक बार खुद से भी पढ़ोगे। पांच मिनट का समय लगेगा, उससे ज्यादा उसमें समय लगता नहीं है। अमीबा बहुत ईजी बहुत ईजी टॉपिक है, गो थ्रू it, आपको और अच्छा आइडिया मिल जाएगा अमीबा को लेकर। एंड बस ज्यादा कुछ है नहीं उसके अंदर, ठीक है। तुम्हारी बुक के अंदर है, फटाफट से देख लेना, ठीक है। तो होलोजोइक में आते हैं ह्यूमंस। अब होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन मतलब क्या? ये होलोजोइक, पैरासाइटिक, सेप्रोफाइटिक, ये सब आते तो हैं हीटरोट्रॉफिक के अंदर, पर होलोजोइक मतलब इसमें प्रॉपर प्रोसेस चलती है। आपने खाना खाया, चबाया, वो खाना गया, वो खाना पच गया, ठीक है, फिर उसके बाद में वो खाना एब्जॉर्ब हुआ, एसिमिलेशन हुआ, ये सारी चीजें हुई, और उसके बाद में फाइनली जो वेस्ट है, इजेशन, जो वेस्ट है आपकी बॉडी से, वो बाहर निकल गया। ये प्रॉपर जब प्रोसेस फॉलो होती है उसको कहा जाता है होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। और हमें पता है कि हमारे अंदर ये होता है, हम पहले खाना खाते हैं, फिर वो पचता है, ठीक है, उसके बाद में उस खाने का एब्जॉर्प्शन, ये सब चीज़ें हमारी बॉडी के अंदर होती हैं, ठीक है। तो हम holozoic mode of nutrition follow कर रहे होते हैं। अब होलोजोइक किस में आता है, ये चीज़ याद रखना कि ये आता है आपका हीटरोट्रॉफिक में। दो बेसिस हैं कि एक तो खाना खुद से बना सकते हो या फिर खाना खुद से नहीं बना सकते, ठीक है। अब खाना खुद से बना सकते हो मैं तो सिर्फ एक ही कैटेगरी आ रही है, ग्रीन प्लांट्स, पर खाना जो खुद से नहीं बना सकता है उसके अंदर फिर अलग अलग कैटेगरीज आ रही है, होलोजोइक, पैरासाइटिक, सेप्रोफाइटिक, ठीक है। पैरासाइटिक में आता है राउंड वॉर्म, सेप्रोफाइटिक में आता है फंगाई। ये क्या क्या होता है मैं तुमको बताता हूँ। सेप्रोफाइटिक मतलब वो जो कि डेड एंड डीकेइंग मैटर से अपना खाना ऑब्टेन करते हैं, जैसे कि फंगाई, ठीक है, बहुत बढ़िया। जो डेड या फिर डीकेइंग मैटर होता है ना, या उस पर फीड करते हैं, उससे अपना खाना ऑब्टेन करते हैं। पैरासाइटिक ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि दूसरों से अपना खाना ऑब्टेन करते हैं, जिसको बोलते हैं होस्ट, पर उस होस्ट को वो मारते नहीं है, ठीक है। जो आपके parasitic mode of nutrition follow करते हैं ना, वो क्या करते हैं, they basically obtain food from the host, ठीक है। वो उसके बॉडी के अंदर रह रहे होते हैं, उससे फूड ऑब्टेन करते हैं, पर उसको मारते नहीं है। मेरी बहुत ही फेमस लाइन है, बहुत सारे बच्चों ने मुझे टैग कर रखा है इंस्टाग्राम पर, हर जगह कर रखा है, भैया ये लाइन से हमें ये चीज़ याद रही है, तो वापस से तुम याद रख लो। तुम पैरासाइटिक याद रख, पैरासाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कैसे याद रख सकते हो, you can remember it by चोर हूँ साहब खूनी नहीं, यानी कि मैं आपसे खाना चुराता जरूर हूँ पर मैं आपको मारता नहीं हूँ, ठीक है। तो ये जो पैरासाइटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है, ये जिससे खाना ऑब्टेन करता है उसको होस्ट कहा जाता है, ठीक है, कि आप मेरे होस्ट हैं। मान लो कि अगर कोई पैरासाइट है, है ना, तो वो पैरासाइट जिस भी जिस भी चीज से, जिस भी ऑर्गेनिज्म से फूड ऑब्टेन कर रहा है उसको होस्ट कहते हैं, ठीक है। थर्ड आता है होलोजोइक। इसके अंदर भैया आप सॉलिड मैटर खाते हैं, हम रोटी सब्जी सब कुछ खाते हैं, ठीक है, तो वो सॉलिड मैटर हम खाते हैं, फिर उसको खा, उस खाने को पचाया जाता है। तो ये हो गया आपका अगेन एग्जाम्पल में इसका आ गया हमारा ह्यूमंस भी, ठीक है। बहुत से आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे हम लोग फोटोसिंथेसिस की। हमने ये तो बात कर ली कि हीटोट्रॉफिक में क्या क्या होता है। फोटोसिंथेसिस की जब हम बात करते हैं तो हमको एक बेसिक सी डेफिनेशन पता है कि the process by which green plants make their own food is called photosynthesis. पर ये जो आपकी डेफिनेशन है ये थोड़ी सी इनकम्प्लीट है, ठीक है। इसके अंदर कुछ चीजें मेंशन करना बाकी थी जो कि आप, आपको दसवीं क्लास के लिए रखी गई थी, ठीक है, तो अब वो हम देख लेते हैं, ठीक है। क्या होती है फोटोसिंथेसिस की डेफिनेशन, तुम डायरेक्टली देख लो। The process by which green plants make their own food from carbon dioxide, water by using sunlight energy in the presence of chlorophyll is called photosynthesis. यानी कि फोटोसिंथेसिस होने के लिए आपको क्या क्या रॉ मटेरियल चाहिए, तो आपको एक तो कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए और पानी चाहिए। ये होना किसकी प्रेजेंस में चाहिए, सनलाइट की प्रेजेंस में। ये, ये मतलब इसके लिए क्या और जरूरी है, सनलाइट का होना जरूरी है। और किस चीज का होना, होना जरूरी है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वो है क्लोरोफिल, ठीक है। The process, अब ये डेफिनेशन आपकी पूरी होती है। वैसे तो लिखने वाला काम इस बार नहीं है टर्म वन के अंदर, बट फिर भी ये चीज याद रखना। The process by which green plants make their own food with the help of raw materials like water and carbon dioxide. तो यहाँ पर आपको देखो क्या क्या लगता है, एक सिंपल सी लिस्ट बना लो, जबरदस्ती दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्या क्या लगता है भाई, एच टू ओ लगता है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड लगता है, ठीक है, इन the presence of क्या क्या, इन the presence of, ठीक है, in the presence of sunlight and chlorophyll, ठीक है, सनलाइट एंड क्लोरोफिल, यानी कि आपको धूप, सनलाइट की जरूरत है, धूप की जरूरत है, और क्लोरोफिल तो ऑफकोर्स प्लांट के अंदर होता ही है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये हो गई आपकी एक परफेक्ट डेफिनेशन फोटोसिंथेसिस की, ठीक, वेरी गुड। तो हमको पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड, हमको पता है कि प्लांट जो है वो कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, ठीक है, ये एक बेसिक चीज हमको पता थी, पर हमको ये नहीं पता था कि और क्या क्या चीजें इसको लगती है फोटोसिंथेसिस के लिए। अगर तुम इस फिगर को ध्यान से देखो तो ये इसमें ये चीज बिल्कुल साफ कर दी गई है। देखो, एक तो लाइट की जरूरत है तो लाइट का डायरेक्शन दे दिया गया, सी ओ टू की जरूरत है तो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर दे दिया गया, पानी की जरूरत है तो देखो पानी जो है यहाँ पर ये ऑब्टेन कर रहा है, और क्लोरोफिल जो है वो अगेन the pigment. अच्छा अच्छा चलो मैं नहीं बताता हूँ, मुझे बताना कि क्लोरोफिल क्या होता है, नीचे कमेंट करके बताना कि what is chlorophyll. तुमने वो जो सुना होगा बचपन में कि वो प्लांट के कुछ कुछ कलर के लिए ये ये रिस्पॉन्सिबल होता है, तो वो क्या है, is that chlorophyll, वो मुझे बताना नीचे कमेंट करके, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब यार फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस है आप उसको किस तरीके से समअप कर सकते हो, क्योंकि हमको इतना पता चल गया कि भाई ग्रीन प्लांट्स होते हैं, अपने हिसाब से खाना बनाते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं, ठीक, बहुत बढ़िया।
अब यहाँ पर हम समझेंगे कि जो आपके प्लांट्स होते हैं, जो ग्रीन प्लांट्स आपके फूड बना रहे होते हैं फोटोसिंथेसिस के थ्रू, ठीक है, आ, उसमें क्या क्या प्रोसेस, क्या क्या स्टेप्स होती हैं, ठीक है। तो सबसे पहली चीज क्या है, absorption of light energy by chlorophyll. आपका जो क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो आपका क्लोरोफिल यहाँ पर प्रेजेंट होता है, जो यहाँ पर लिखा हुआ है in the presence of chlorophyll, right, ये जो क्लोरोफिल होता है इसका काम क्या होता है, ये एब्जॉर्ब करता है लाइट एनर्जी को। तो सबसे पहली जो यहाँ पर स्टेप हो रही होती है वो क्या होती है, it is absorption of light energy by chlorophyll. फिर सेकंड इसमें क्या है, conversion of light energy to chemical energy and splitting of water molecules into hydrogen and oxygen. अब क्या होता है कि जैसे अभी ये लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर दिया गया है, इसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा इनटू केमिकल एनर्जी। ये एल सी मतलब एल टू सी मतलब लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया गया है। ये कोई लिखने का तरीका नहीं है, मैंने बस शॉर्ट फॉर्म करके लिख दिया, ठीक है। इसी के साथ साथ क्या होता है, जो एच टू ओ पानी का जो मॉलिक्यूल होता है, वाटर मॉलिक्यूल्स होता है, वो एच टू और ओ टू में जो है वो ब्रेक डाउन हो जाता है, ठीक है। एच टू और ओ टू में जो है वो ब्रेक डाउन हो जाता है, ठीक, बहुत बढ़िया। और तीसरी तीसरा पॉइंट क्या है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर जिसकी जो कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर लगा था वो जो है उसको कार्बोहाइड्रेट्स में रिड्यूस कर दिया जाता है। तो आपकी ये तीन स्टेप्स जो है वो हो रही होती है। अगर आपको इसका बिल्कुल डिटेल्ड वर्जन चाहिए समझने का तो आप मेरा पुराना लेक्चर जाकर देख सकते हो, जहाँ पर मैंने पूरा डिटेल में समझा रखा है। हाँ, पर ये हमारा एक शॉर्ट वन शॉट लेक्चर है, ठीक है, जिसके अंदर हम लोग फटाफट चीज़ें कवर कर रहे हैं। उन बच्चों के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि अभी स्टार्ट कर रहे हैं, इसलिए मैंने तुमको यहाँ पर ये क्विकली बता दिया कि हो क्या रहा होता है, ठीक है। तो लाइट एनर्जी को पहले तो एब्जॉर्ब किया जाता है बाय क्लोरोफिल, उसके बाद में फिर लाइट एनर्जी को कन्वर्ट किया जाता है इनटू केमिकल एनर्जी, और फिर वाटर मॉलिक्यूल स्प्लिट होते हैं into H two and O two. फिर होता है रिडक्शन कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट्स में। एक छोटा सा सवाल तुमसे करूंगा, आगे जाके करूंगा, अभी नहीं करता हूँ, ठीक है। अब यार आपके जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, है ना, जो आपकी लीव्स होती हैं, ठीक, एक सिंपल सी चीज़ है, हम जब बोलते हैं कि प्लांट जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड लेता है और ऑक्सीजन छोड़ता है, तो ये लेन देन होता कैसे है भाई? अगर हमें घर से बाहर निकलना है, घर के अंदर आना है, तो हमारे घर में होते हैं दरवाजे, ठीक है। वैसे ही ऐसे कौन से दरवाजे हैं प्लांट के अंदर या फिर लीव्स के अंदर स्पेसिफिकली कि ये जो लेन देन है वो हो पा रहा है, तो उनका नाम होता है स्टोमेटा, ठीक है। स्टोमेटा क्या होता है? They allow the exchange of gases with the atmosphere. भाई प्लांट और एटमॉस्फेयर के बीच में जो गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है, जो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का लेन देन हो रहा है, वो इन स्टोमेटा के थ्रू होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। Evaporation of water from the leaf surface occurs through the stomata. जो क्योंकि सोचो तुम अगर घर में दरवाजा ही नहीं है तो मैं बाहर निकलूंगा कैसे, कोई ओपनिंग तो होनी चाहिए, और वो ओपनिंग इसके केस में क्या होती है, स्टोमेटा होती है। तुम देख सकते हो, बड़ा ही प्यारा सा फिगर यहाँ पर दिया गया है, बुक के अंदर तुम्हारे अंदर है, ठीक है, बुक के अंदर जो है तुम्हारे पास में ये दे रखा है, ठीक, बहुत बढ़िया। Thus the stomata help in the process of transpiration, ठीक है। तो ट्रांसपीरेशन क्या होता है? Water loss. भाई जब प्लांट में से पानी का लॉस हो रहा होता है, ठीक है, तो उसको हम ट्रांसपीरेशन कहते हैं, ठीक। उसके अंदर क्या होता है, पानी का लॉस हो रहा है। अब पानी का लॉस होगा, होगा कैसे? जब पानी बाहर निकलेगा, और बाहर निकलने के लिए उसको कोई रास्ता चाहिए, वो रास्ता है आपका स्टोमेटा, ठीक है।
It allows the intake of carbon dioxide and to give out oxygen. वही चीज हो गई, एक तो ट्रांसपिरेशन में पानी का लॉस जब हो रहा होता है तो पानी बाहर कैसे निकलेगा, थ्रू स्टोमेटा। उसके बाद में जब फोटोसिंथेसिस के लिए आपको कार्बन डाइऑक्साइड जरूरी है, है ना, वो कहाँ से अंदर आएगा, थ्रू स्टोमेटा। और जो ऑक्सीजन बना है वो बाहर कैसे निकलेगा, थ्रू स्टोमेटा, ठीक है। इसके अराउंड ये गार्ड सेल्स होते हैं जो कि इसकी ओपनिंग और क्लोजिंग जो है वो रेगुलेट करते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ेंगे, अब हम शुरुआत करेंगे न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स, है ना, इंसानों के अंदर कैसे खाना खाया जाता है, पचाया जाता है, उसको एब्जॉर्ब, सब सब चीज़ें हम, हम समझने वाले हैं। तो ये आपका एक डायग्राम है, ठीक है। यार एक चीज़ ध्यान रखना कि आपका जो डायग्राम है, जितने भी आपके डायग्राम्स है बुक के अंदर, उन सभी डायग्राम्स को बिल्कुल ध्यान से समझ लेना, और जो भी प्रोसेस मैं यहाँ पर बताता हूँ या फिर जो भी प्रोसेस आपने पढ़ रखी है उन सबको डिटेल तरीके से, बिल्कुल ऐसे ब्रीफ तरीके से याद करना। क्योंकि होगा क्या कि आपको, जैसे हमने सैंपल पेपर इस बार देखा था, उसके अंदर ना डायग्राम्स का बड़ा इंपॉर्टेंस था, डायग्राम्स को काफी इंपॉर्टेंस दिया गया था और डायग्राम के थ्रू जो है आपको सवाल पूछे गए थे। इसीलिए ट्राई करना कि डायग्राम्स को जरा हम लोग इंपॉर्टेंस दें और ध्यान से पढ़ें, ठीक है। शुरुआत करेंगे। अब यार इंसानों के अंदर, हम ह्यूमंस के अंदर डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? पहले मुझे भी लगता था, पहले बचपन में मुझे भी लगता था, सबको यही लगता है कि हमारा जो खाना है वो पेट में पचना स्टार्ट होता है, पर एक्चुअली हमारे खाने का जो पचना है, जो डाइजेशन है, वो हमारे मुंह में ही स्टार्ट हो जाता है। It start in the mouth itself, ठीक है। तो हमारे जब हम खाना खा रहे होते हैं, if it consist of starch, ठीक है, तो सलाइवरी अमाइलेज जो होता है ना, वो क्या करता है, वो स्टार्च पे एक्ट करता है, ठीक है। अब डाइजेशन का एक तुमको, हाँ डाइजेशन का एक बेसिक फंडा मैं तुमको क्लियर करता हूँ। What is digestion? Digestion basically क्या करता है कि आपके कॉम्प्लेक्स फूड को, ठीक है, कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपलर फूड में कन्वर्ट करता है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स फूड को जो है वो सिंपलर फूड में कन्वर्ट कर रहा होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इतना फंडा हम समझ चुके हैं, ठीक, बहुत सही। अब स्टार्च क्या करता है, सॉरी हाँ, सलाइवरी अमाइलेज हमारे मुंह के अंदर जो है सलाइवरी अमाइलेज होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब ये जो स्टार्च है, जब हम खाना खाते हैं तो मैंने जैसे कि बोला कि डाइजेशन हमारे माउथ में ही स्टार्ट हो जाता है, तो उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि ये जो स्टार्च होता है, जब हम खाना खा रहे हैं, if it consist of starch, तो ये जो स्टार्च है ये कन्वर्ट हो जाता है आपका माल्टोज में, सिंपलर फॉर्म में, ठीक है। तो क्या हुआ, डाइजेशन आपके माउथ में स्टार्ट हो चुका है, जो स्टार्च है आपका माल्टोज में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। अब जैसे हम खाना खाते हैं, ठीक है, जैसे हम खाना खाते हैं, माउथ वो जो पूरी बकल कैविटी वाला एरिया है, खाना हम चबाते हैं, चबाने के बाद में जो ये काम होना था सलाइवरी अमाइलेज वाला वो हो रहा है, ठीक है। अब इसके बाद में क्या होगा, हम लोग खाना जो है वो निगल लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ऑफकोर्स उसके बाद दूसरा हमको पीस भी खाना है। मान लो कि तुम सैंडविच खा रहे हो, ठीक है, तुमने एक बार खाया, ठीक है, चबाया और फिर गटक लिया, ठीक है, उसके बाद वापस से खाया। ऐसा तो नहीं कि सिर्फ जो पहला पीस खाया वही खाते रहो अभी तक, ठीक ना। तो होता क्या है कि जो हमने खाना बनाया है, फाइनली जो खाना आपका इधर आपकी फूड पाइप से नीचे जा रहा होता है, वो जो एक स्ट्रक्चर बनता है खाने का, उसको कहा जाता है बोलस, क्या कहा जाता है? बोलस कहा जाता है, ठीक है। जो फाइनली आप निगलने वाले होते हो ना, जो आप स्वेलो करने वाले होते हो, ठीक है, वो होता है आपका बोलस, ठीक है। अब उसके बाद में आता है आपका ईसोफेगस, ठीक है। ये जो तुम यहाँ पर ये पाइप देख सकते हो, ये जो तुम यहाँ पर ये पाइप देख सकते हो, जिसको मैं अभी थोड़ा सा रीड्रॉ करने वाला हूँ विद ब्लैक कलर, इसको मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ ब्लैक कलर से। ये जो तुम पाइप देख रहे हो ना, this is oesophagus. इस ईसोफेगस में कोई भी डाइजेशन नहीं होता है, ठीक है। तो आपका डाइजेशन आपके मुंह से ही स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। पर उसके बाद में जब खाना आपका ईसोफेगस के थ्रू जा रहा होता है, उस ईसोफेगस में कोई भी डाइजेशन नहीं होता। उस ईसोफेगस का मेन काम ये है कि वो आपका खाना जो है आपके मुंह से आपके स्टमक तक पहुंचा दे, ठीक है। अब इसमें हमको ये समझना इंपॉर्टेंट है कि ईसोफेगस में होती है पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स। कैसी मूवमेंट्स होती है? पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स होती हैं, ठीक है। यानी कि ये ये जो ईसोफेगस है ये कॉन्ट्रैक्ट करता है फिर रिलैक्स करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है रिलैक्स करता है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट करता है रिलैक्स करता है। क्यों ऐसा? ताकि जो फूड है उसको वो नीचे पुश कर सके और धीरे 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 वो जो फूड है वो स्टमक तक पहुंच सके, ठीक है। तो हमारे माउथ से जो खाना है हमारे स्टमक में पहुंचने का जो जरिया है वो क्या है? वो है आपका ईसोफेगस, ठीक है। यहाँ पर होती है पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स, ये चीज प्लीज ध्यान रखना। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स होती है ईसोफेगस में। तो उसमें क्या होता है? उसमें ईसोफेगस की वॉल्स कॉन्ट्रैक्ट करती है, रिलैक्स करती है, कॉन्ट्रैक्ट करती है, रिलैक्स करती है, और फिर फाइनली जो खाना है वो नीचे पहुंचता है हमारे स्टमक में। अब हम बात करेंगे स्टमक की, ठीक है। स्टमक के अंदर क्या होता है भाई? स्टमक के अंदर होता है गैस्ट्रिक जूस। तुमने सुना होगा स्टमक से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ऐसी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स वगैरह कहते हैं, तो खैर कोई बात नहीं, पर ये चीज ध्यान रखना कि गैस्ट्रिक जूस जो है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब इस गैस्ट्रिक जूस के अंदर होती है तीन चीजें, ठीक है। एक तो है आपका एच सी एल। बहुत ही लेमैन्स लैंग्वेज में मैं तुमको समझाता हूँ ताकि तुम जब, क्योंकि देखो टर्म वन का मेन गोल क्या है कि तुम्हें कॉन्सेप्ट क्लियर हो, और कॉन्सेप्ट तभी क्लियर होगा जब चीजों को आसान लैंग्वेज में समझाया जाए, ठीक है। तो गैस्ट्रिक जूस के अंदर क्या क्या होता है? एच सी एल होता है, म्यूकस होता है, पेप्सिनोजन होता है। एच सी एल जो होता है ये क्या करता है? एच सी एल जो होता है वो इनएक्टिव पेप्सिनोजन को एक्टिव पेप्सिन में कन्वर्ट करता है। यानी कि इन शॉर्ट इतना याद रखो कि जो पेप्सिनोजन है, ठीक है, जो जिसने जो गैस्ट्रिक जूस के अंदर पेप्सिनोजन जो था, उस पेप्सिनोजन को ये जो एच सी एल है वो कन्वर्ट करता है टू पेप्सिन। ये इसका पहला फैक्टर, पहला काम हो गया। दूसरा है टू किल जर्म्स, ठीक है। अब भैया एसिड है, एच सी एल है, तुम सोचोगे भैया पेट के अंदर एच सी एल है, एसिड है, ऐसे कैसे पॉसिबल है? एच सी एल एसिड तो बड़ा ही खतरनाक होता है, होता ही नहीं होता ऐसे तो। अगर ऐसे तो भैया पेट में से ये बाहर निकल जाना चाहिए था, क्योंकि एसिड तो इतना ज्यादा वो होता है ना, इतना स्ट्रांग होता है। तो तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, पर यहां पर भी इस चीज का जुगाड़ किया गया है, हमने नहीं किया, वो तो सब नेचर ने किया, ठीक है। म्यूकस, मैंने क्या बताया कि गैस्ट्रिक जूस के अंदर क्या क्या होता है? एच सी एल, म्यूकस और पेप्सिनोजन। एच सी एल का फंक्शन हमने समझ लिया कि ये जो पेप्सिनोजन है इसको पेप्सिन में कन्वर्ट करता है, और पेप्सिनोजन का फंक्शन हम समझ लेंगे बाद में, ठीक है। अब दूसरा जो म्यूकस है, और दूसरा फंक्शन क्या बोला था मैंने एच सी एल का, कि जर्म्स को किल करता है। ये जो म्यूकस है ये क्या करता है? ये स्टमक की इनर लाइनिंग को प्रोटेक्ट करता है। किससे? एच सी एल से।
समझ गए? तो स्टमक की जो इनर लाइनिंग होती है पूरी, वो इस म्यूकस की तरह म्यूकस म्यूकस के थ्रू जो है वो प्रोटेक्टेड होती है। तुम समझो कि सोफा है, सोफे के ऊपर जो कवर लगा होता है जिससे कि सोफा एक्चुअल में जो उस सोफे की पूरी कुशनिंग है, जो पूरा वो लुक है वो खराब ना हो, वैसे ही पेट के अंदर क्या होता है कि एक लाइनिंग होती है म्यूकस की, जो कि इस एच सी एल से हमारे पेट की इनर लाइनिंग को बचाती है। फिर आता है आपका पेप्सिनोजन। पेप्सिनोजन का क्या काम है? पेप्सिनोजन होता है डाइजेशन ऑफ प्रोटीन के लिए, ठीक है, बहुत बढ़िया। इसके बाद में हम आते हैं लिवर पर। लिवर सीक्रीट्स बाइल जूस। तो हमने समझा कि जैसे कि स्टमक सीक्रीट्स गैस्ट्रिक जूस, उस गैस्ट्रिक जूस के अंदर क्या क्या होता है, वैसे ही लिवर जो होता है it secretes bile juice, ठीक है। अब बाइल जूस क्या करता है? बाइल जूस, ठीक है, बाइल जूस क्या करता है, इसका फंक्शन क्या है? इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, यानी कि breaking down of big fat molecules into simpler fat molecules, ठीक है। मैंने तुमको बताया कि डाइजेशन का एक बहुत ही सिंपल सा बेस है, कॉम्प्लेक्स चीज को सिंपलर में कन्वर्ट करो, ठीक है। तो वही हम यहाँ पर देख रहे हैं कि लिवर जो आपका बाइल जूस सीक्रेट करता है, इस बाइल जूस को क्या काम है? Emulsification of fats. ये टर्म याद रखना, बड़ा ही काम का टर्म होता है, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स। इसका डेफिनेशन अगर तुम समझोगे बड़ा ही आसान है। क्या? Breaking down of big fat molecules into into smaller ones. समझ गए? वेरी गुड, ठीक है, ग्रेट। आगे बढ़ते हैं। अब हम प्रॉपर तरीके से समझते हैं कि एक्चुअल में होता क्या है, पूरी प्रोसेस समझते हैं, ठीक है। तो हमारा जो दांत हैं, दांत जो है वो खाना हम खाते हैं, वो चबाते हैं, पूरा का पूरा जो आपका स्टार्च है वो gets converted into simpler sugar या फिर माल्टोज। मैंने क्या कहा था, सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट होगा, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो, स्टार्च को सिंपलर शुगर में या फिर उसको तो माल्टोज भी कह सकते हो, उसमें कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब हम खाना चबाते हैं, खाते हैं, हमारी टंग की मूवमेंट होती है, फाइनली जो खाना हम निगलने वाले होते हैं उसको कहा जाता है बोलस, ठीक है। ये हमने बात पूरी समझ ली थी। जैसे कि मैंने तुमको बताया कि ईसोफेगस के अंदर कोई भी डाइजेशन नहीं होता है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होती है, ठीक है, जिससे कि खाना नीचे जाता है। फिर हमने बात की थी गैस्ट्रिक ग्लैंड्स की, ठीक है। तो पेट के अंदर गैस्ट्रिक ग्लैंड होता है जो कि सीक्रेट करता है गैस्ट्रिक जूस, ठीक है। अब ग्लैंड है तो ग्लैंड ही सीक्रेट करेगा, ऐसे एकदम से तो कहीं आ नहीं जाएगा। तो ये गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है गैस्ट्रिक जूस को सीक्रेट करते हैं, which consist of H C L, mucus and pepsinogen. तीनों के फंक्शन जो है मैंने तुमको बता दिए थे, ठीक है। जैसे कि वहां पर था कि ये जो आपका एच सी एल है वो क्या करता है, इनएक्टिव पेप्सिनोजन को पेप्सिन में कन्वर्ट करता है और जर्म्स को किल करने का काम करता है। म्यूकस जो है वो इनर लाइनिंग ऑफ स्टमक को प्रोटेक्ट करता है इस एच सी एल से, और पेप्सिन क्या करता है, ठीक है, इसका काम क्या है। अब ये जो इनएक्टिव पेप्सिनोजन जो पेप्सिन में कन्वर्ट हो चुका है, ये क्या करेगा, ये प्रोटीन को ब्रेक डाउन करने का काम करेगा, ठीक है। तो ये प्रोटीन के डाइजेशन में हेल्प करेगा, ठीक है। It break down protein into peptides. आगे बढ़ेंगे, उसके बाद फिर स्मॉल इंटेस्टाइन की बारी आती है, स्टमक की बारी खत्म हो चुकी है, अब स्मॉल इंटेस्टाइन की बारी है। होता क्या है कि स्मॉल इंटेस्टाइन, देखो मैं तुमको बता दूं, तुम तो, तुम तो बोलोगे भैया यार हम लोग यहाँ पर लिवर और अलग अलग चीज़ों की बात कर रहे थे, स्मॉल इंटेस्टाइन कैसे आ गया। तो होता क्या है कि जो आपका लिवर होता है, सॉरी जो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन होता है, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन जो आपका होता है, it receives bile juice from liver, ठीक है, ये क्या करता है, ये बाइल जूस रिसीव करता है लिवर से, और इसी के साथ साथ ये रिसीव करता है पैनक्रियाटिक का क्या फंक्शन था, बाइल जूस का ये फंक्शन था कि वो इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स करता है, ठीक है, it helps in the emulsification of fats, यानी कि बिगर फ्लैट फैट मॉलिक्यूल्स को ये smaller simpler fat molecule, complex fat molecules को सिंपलर फैट मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट करता है। पैनक्रियाटिक जूस का यहाँ पर हम लोग अब फंक्शन समझ लेते हैं। Pancreatic juice secreted by pancreas contains trypsin and lipase, ठीक है। पैनक्रियाटिक जूस में क्या क्या होता है भैया, आपका ट्रिप्सिन और लाइपेज होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। इनका क्या काम होता है, तो लाइपेज जो है वो फर्दर इमल्स जो फर्दर जो फैट्स इमल्सिफाई हो चुके हैं, इमल्सिफाइड फैट्स जो है उनको फर्दर ब्रेकडाउन करने में हेल्प करता है। और ट्रिप्सिन का क्या काम है, ये प्रोटीन के डाइजेशन में अगेन हेल्प करता है, ठीक है। तो इतना गणित हम समझ चुके हैं कि भैया खाना खाया, माउथ में डाइजेशन स्टार्ट हो चुका है, स्टार्च को कन्वर्ट कर दिया जा चुका है ईसोफेगस में, जो कि आपका खाना मुंह से लेकर आपके स्टमक तक लेकर जा रहा है, वहां पर कोई डाइजेशन नहीं होता, बस पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स होती हैं, ठीक है, जिससे कि आपका खाना मूव करता है। फिर पेट के अंदर होते हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड्स जो कि सीक्रेट करते हैं गैस्ट्रिक जूस, जिसके अंदर, ठीक है, जिसके अंदर जो है वो होता है आपका एच सी एल, म्यूकस और पेप्सिन, ठीक है, तीनों के फंक्शन हमने समझ लिया। फिर आता है आपका small intestine. Small intestine receives bile juice from liver and pancreatic juice from pancreas, दोनों के फंक्शन जो है वो हमने समझ लिए हैं यहाँ पर, ठीक है। अब फाइनली हम जो कहते हैं ना कि सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट होता है, सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट होता है, वो सिंपलर फॉर्म होता क्या, ठीक है, तो वो सिंपलर फॉर्म हम देख लेते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट जो है वो फाइनली कन्वर्ट होता है इंटू ग्लूकोज, ठीक है। फैट जो होते हैं they get converted into fatty acids plus glycerol, और आपका जो प्रोटीन होता है इसका जो सिंपलर फॉर्म है वो है अमीनो एसिड्स। तो ये इस तरीके से इनका कन्वर्जन हो रहा होता है, ठीक है। तो ये डाइजेशन का पूरा यही खेल रहता है कि ये कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल को सिंपलर में कन्वर्ट करता है, जिसके अंदर हमने देखा कि क्या क्या किस किस ऑर्गन का रोल है। पेट में, पेट मतलब पेट का रोल है, मतलब ये ये याद करने के लिए बता रहा हूं मैं तुमको, ठीक है। माउथ से स्टार्ट होता है, फिर ईसोफेगस में जाता है, फिर स्टमक में जहां पर गैस्ट्रिक ग्लैंड्स होते हैं, जहां पर आप एच सी एल, म्यूकोस और पेप्सिनोजन की बात करते हो, फर्दर पेप्सिन की बात करते हो। फिर स्मॉल इंटेस्टाइन जो कि आपका लिवर और पैनक्रियाटिक जूस, लिवर से बाइल जूस और पैनक्रियाटिक जूस पैनक्रियास से रिसीव करता है। उसके बाद में फिर आप बात करते हो यहाँ पर फाइनली आगे किसकी, कि क्या किस चीज में कन्वर्ट हो रहा होता है। फिर हम लार्ज इंटेस्टाइन की भी बात करेंगे आगे जाके, विलाई की बात करते हैं, ठीक है। अब हमने फर्दर देख लिया कि स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है कि आपका जो डाइजेशन है ना, it ends in small intestine, ठीक है। खाना आपका फाइनली डाइजेस्ट जो है वो हो चुका है, ठीक है। अब सोचो कि हमने जो खाना खाया है, ठीक है, वो खाना खाने के बाद हमने खाना पचाया है। ये पचे हुए खाने का, डाइजेस्टेड फूड का काम क्या है भाई, हमारे बॉडी पार्ट्स तक पहुंचाना पड़ेगा। हमने खाना खाया क्यों है, खाना पचाया क्यों है, हमारी बॉडी के लिए ना, कि सिर्फ पेट के लिए नहीं ना, पूरी बॉडी को इसका जो है वो क्या बोलते हैं उसको, फल मिलना चाहिए, ठीक है, वेरी गुड। तो अब जो खाना है वो एब्जॉर्ब होगा और फाइनली हमारे सारी बॉडी पार्ट्स में जो है वो ट्रांसफर होगा। अब ये एब्जॉर्प्शन कैसे होगा, तो स्मॉल इंटेस्टाइन जो आपका होता है उसके अंदर ना <clears throat> small finger like structures होते हैं, ठीक है, जिसे हम कहते हैं विलाई।
ठीक है। तो ये जो विलाय है ये क्या करते हैं, ये आपके स्मॉल इंटेस्टाइन का सरफेस एरिया बढ़ाने में काम करते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं कि आपके स्मॉल इंटेस्टाइन का सरफेस एरिया बढ़ाने का काम करते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो increases the surface area of small intestine, क्यों? एब्जॉर्प्शन के लिए, क्योंकि अब वहां से फूड एब्जॉर्ब होकर पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट होने वाला है, ठीक है, बहुत बढ़िया। The villi are richly supplied with blood vessels. क्यों richly supplied with blood vessels क्यों है? क्योंकि वही तो ब्लड वेसल्स है जो कि फिर फर्दर जो आपने जो खाना खाया है पचाया उसको फर्दर जो है अलग अलग जगह लेकर जाएंगी। कुछ ना कुछ कनेक्टिविटी होनी चाहिए ना। अब अगर मुझे यहां से लेकर मान लो आ, मैं अगर मान लो कि दिल्ली में रहता हूँ, ठीक है, तो मुझे किसी ए पॉइंट से अगर बी पॉइंट पर जाना है तो उसके लिए मुझे कनेक्टिविटी चाहिए, एक रास्ता चाहिए जो कि मुझे ए से लेकर बी तक लेकर जाए, ठीक है, बहुत बढ़िया। वैसे ही अगर मेरे स्मॉल इंटेस्टाइन से अब जो खाना पच चुका है उसको अलग अलग बॉडी पार्ट्स तक पहुंचाना है, ठीक है, तो उसके लिए कोई ना कोई कनेक्टिविटी कुछ ना कुछ चाहिए। तो ये जो आपकी विलाय होती है क्या करते हैं, पहली बात तो they increase the surface area of small intestine, जिससे कि एब्जॉर्प्शन और अच्छी तरीके से होता है। ये क्या होती है कि these are richly supplied with blood vessels, जिससे कि ईजी है एब्जॉर्प्शन, मतलब फर्दर ट्रांसपोर्टेशन। तो helps in the absorption of digested food, ये खाने के डाइजेस्टेड फूड के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं। आगे बढ़ते हैं। लार्ज इंटेस्टाइन में कोई भी खाना, कोई कुछ भी कुछ भी आपका डाइजेशन नहीं हो रहा होता, सिर्फ पानी का रीएब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है, और जो आपका अनएब्जॉर्ब्ड फूड होता है उसको एनएस के थ्रू जो है वो बाहर फेंक दिया जाता है, ठीक है, वेरी गुड। अब हम डाइजेशन की बात कर चुके हैं, अब हम बात करने वाले हैं रेस्पिरेशन की। रेस्पिरेशन में क्या होता है समझ लेते हैं। The process of releasing energy from food is called respiration. बहुत सारे बच्चों को रेस्पिरेशन और ब्रीथिंग में कंफ्यूजन होता है, ठीक है। इनहेलेशन और एक्सहेलेशन की जो प्रोसेस है ये होती है आपकी ब्रीथिंग, ठीक है, ये होती है आपकी ब्रीथिंग। पर आपकी डाइजेस्टेड फूड से, आपके खाने से एनर्जी निचोड़ने की जो प्रोसेस होती है, क्योंकि तुमने जो खाना खाया है वो खाने का तब कोई यूज ही नहीं है जब तक उससे एनर्जी ना निकाली जाए। और वो एनर्जी कैसे निकाली जाती है? वो एनर्जी निकाली जाती है रेस्पिरेशन की प्रोसेस के थ्रू, ठीक है, जो कि अभी हम समझने वाले हैं, ठीक है। और glucose is the best source of energy, ये सबको पता ही है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, समझेंगे कि रेस्पिरेशन और ब्रीथिंग के बीच का डिफरेंस क्या है। पहले ये समझ लेते हैं ताकि चीजें पिक्चर क्लियर हो। पहली बात तो ब्रीथिंग क्या है? It is the process of inhaling and exhaling the air in and out of the lungs. ये हो गई आपकी ब्रीथिंग। आपका जो रेस्पिरेशन है, it is the process of breakdown of glucose to produce energy. तो बेसिकली रेस्पिरेशन जो होता है, रेस्पिरेशन के अंदर क्या हो रहा होता है, रेस्पिरेशन के अंदर हम लोग क्या करते हैं कि ग्लूकोज का ब्रेकडाउन कर रहे हैं, ठीक है। आपने जो खाना एब्जॉर्ब किया है, जो खाना जो खाना हमने खाया है वो फाइनली उसको पचाया गया, जो कुछ भी हुआ, उससे आप एनर्जी निचोड़ने का, उससे एनर्जी प्रोड्यूस, उसको ब्रेकडाउन करके उससे एनर्जी निकालने का काम जो है वो रेस्पिरेशन है, ठीक है। तो दोनों बहुत अलग चीजें हैं, ठीक है। पहली बात तो it takes place in the lungs, हमको पता है कि ये लंग्स के अंदर हो रहा होता है, ठीक है, सीधी सी बात है भाई।
इसलिए हम देखते हैं कि हमारे लंग्स जो है वो ऐसे फूल जाते हैं, फिर जब एक्सहेल करते हैं तो वापस से they come back to the position, है कि नहीं? Very good. Respiration cells के अंदर होता है, इसलिए इसे सेलुलर रेस्पिरेशन भी कहा जाता है, इसलिए है इसे जो है वो सेलुलर रेस्पिरेशन भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि सेल्स के अंदर होता है। थर्ड पॉइंट है it is a physical voluntary process. मतलब तुम देखो, तुम जब तुम्हारे ऊपर होता है कि तुम्हें कितनी तेज ब्रीथ करना है, कितनी तेज नहीं ब्रीथ करना है। जब तुम बहुत तेजी से भागते हो तुम तेजी से ब्रीथ कर सकते हो, तुम्हारे अंदर वो वो तुम्हारे अंदर वो है, मतलब कि तुम कर सकते हो ऐसा। It is physical voluntary process, तुम अपनी ब्रीथिंग कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। हम कहते हैं कि टेक अ डीप ब्रेथ, मैं ले सकता हूं, मैं अपनी ब्रीथिंग मतलब वो मैं ऐसा कर सकता हूं। मेरा नॉर्मल ब्रीथिंग रूटीन क्या है, पर मुझे अगर कोई बोलता है कि मुझे डीप ब्रेथ लेनी है तो मैं ले सकता हूँ। यानी कि ये फिजिकल वॉलंटरी प्रोसेस है अपनी इच्छा अनुसार, है ना। जब मैं बात करता हूँ रेस्पिरेशन की, क्या तुम अपनी बॉडी को ऐसा कह सकते हो कि चुपचाप अभी रेस्पिरेशन ना करो, थोड़ी देर बाद करना, मैं सो रहा हूँ, ऐसा कह सकते हो क्या? पॉसिबल है क्या? क्या तुमने ऐसा कभी कहा भी है? नहीं कहा है, किसी ने नहीं कहा, क्योंकि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। ये एक इनवॉलंटरी प्रोसेस है। Respiration is an involuntary process, you can not control that, right. आप अपनी ब्रीथिंग का रेट कंट्रोल कर सकते हो, पर आप रेस्पिरेशन कंट्रोल थोड़ी कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि सेल के अंदर हो रहा है पहली बात तो, तो पॉसिबल ही नहीं है। No energy is produce during the process, इसमें कोई भी एनर्जी प्रोड्यूस नहीं होती है, इसके अंदर एनर्जी रिलीज होती है in the form of A T P, ठीक है। ये एक एक्स्ट्रा सेलुलर प्रोसेस है, क्यों? क्योंकि ये सेल के बाहर हो रहा होता है, आउटसाइड हो रहा होता है, ठीक है। और ये जो है वो एक इंट्रा सेलुलर प्रोसेस है, क्यों? क्योंकि ये सेल के अंदर हो रहा होता है। बहुत सही। अब हम समझते हैं टाइप्स ऑफ रेस्पिरेशन। दो तरीके के रेस्पिरेशन होते हैं, इसको न्यूट्रिशन से कंफ्यूज मत करना। न्यूट्रिशन में दो टाइप के जो न्यूट्रिशन थे वो थे आपकी ऑटोट्रॉफिक और हीट्रोट्रॉफिक, ठीक है। साथ साथ थोड़ा सा रिवाइज भी करते चलो, है ना। लिखा जो है ना थोड़ा सा अगर भूल रहे हो तो दो मिनट वीडियो को पॉज कर लो, ठीक है, और पॉज करके थोड़ा सा पीछे का रिवाइज कर लो, वापस स्टार्ट कर लेना, ठीक है। दो टाइप के रेस्पिरेशन होते हैं, एरोबिक और एनएरोबिक, ठीक है। एरोबिक मतलब वो रेस्पिरेशन जो कि ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है, और एनएरोबिक मतलब वो जो कि ऑक्सीजन की एब्सेंस में होता है, ठीक है। बहुत बढ़िया, ग्रेट, अमेजिंग। अब मैं तुमको पूरी रेस्पिरेशन की प्रोसेस ना थोड़ी सी एक दो मिनट में समझाता हूं कि होती क्या है। देखो हो रहा क्या हो क्या रहा होता है कि हम जब ऑक्सीजन हम जब इनहेल कर रहे होते हैं, अब हमने जब इनहेल किया, ठीक है, फाइनली चलो इसके थ्रू ही समझाता हूँ, इससे बेटर कुछ नहीं हो सकता। पता है पहले ना पहले क्या होता था कि ये जो था, जब मैं टेंथ क्लास में था तब भी ये था, तो मुझे ना ये बहुत अजीब सा लगता था कि यार ये क्या चीज़ है, ये तो कभी याद ही नहीं होगी। पर जब मैंने बाद में इसको देखना स्टार्ट किया ढंग से कि चलो पढ़ ही लेते हैं, पढ़ना पड़ेगा, तो मुझे रियलाइज हुआ कि ये सबसे ईजिएस्ट रिप्रेजेंटेशन है, ईजिएस्ट रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, बहुत सही। अब देखो समझते हैं होता क्या होता यह है कि आ, हमारा जो खाना है वो खाना पूरा ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट हो चुका है, सब कुछ हो चुका है, ठीक है।
फर्दर रेस्पिरेशन में क्या होगा, इसका ब्रेकडाउन होगा, है ना। तो आपका जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज जो कि आपका एक सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल होता है, ग्लूकोज जो कि आपका एक सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल होता है, वो कन्वर्ट होता है पायरुवेट में, जो कि एक थ्री कार्बन मॉलिक्यूल है, ठीक है। तो बेसिकली हुआ क्या कि हमने जो है वो इनहेल किया, अब जो ऑक्सीजन है वो धीरे धीरे हमारे सेल के पास में है, ठीक है, वो वो वो, वो उसकी बात आगे करेंगे। इतना समझो कि चलो अब क्या है, ग्लूकोज जो है हमारे सेल के पास में है, ठीक है, बहुत बढ़िया। ये भी चलो ये भी छोड़ दो, इतना समझो कि ग्लूकोज का जो है वो ब्रेकडाउन हो चुका है। कहां पर हुआ है, साइटोप्लाज्म में, ठीक है, सेल के अंदर ही हो रहा है, ऑफकोर्स सेलुलर रेस्पिरेशन है तो सेल के अंदर ही हो रहा है। तो साइटोप्लाज्म जो आपकी सेल के अंदर जगह होती है, ठीक है, वहां पर ये जो आपका ग्लूकोज है उसको ब्रेकडाउन किया जा रहा है पायरुवेट के अंदर, ठीक है। तो तुम ये समझो कि साइटोप्लाज्म सेल एक घर है जिसके अंदर साइटोप्लाज्म एक कमरा है, और जब एक सेल ने ग्लूकोज रिसीव किया, उस सेल ने क्या किया कि उस ग्लूकोज को जाके साइटोप्लाज्म नाम के कमरे में रख दिया, जहां पर ग्लूकोज आपका पायरुवेट में कन्वर्ट हो गया। तो यहां पर भी तुम देख सकते हो ब्रेकडाउन हो रहा है, six carbon molecule three carbon में कन्वर्ट हो रहा है। ये प्रोसेस एरोबिक और एनएरोबिक दोनों के केस में सिमिलर रहती है, यानी कि जब आप एरोबिक या फिर एनएरोबिक की बात करते हो, यहां तक तो दोनों में सेम हो रहा होता है, यहां तक तो सब कुछ सेम चलता है, इसके बाद चीजें बदलती हैं, ठीक है। तो हम तीन केसेस देखेंगे। पहला देखेंगे जब ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो क्या होता है, दूसरा हम देखेंगे कि जब आपका ऑक्सीजन पूरा कंप्लीटली एब्सेंट है तो क्या होता है, और तीसरा हम देखेंगे जब ऑक्सीजन की कमी है, मतलब ऑक्सीजन है पर उसकी कमी है, ठीक है। तो पहले हम समझते हैं एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन। जब आपका ऑक्सीजन कंप्लीटली एब्सेंट होता है तो क्या बनता है, तो बनता है इथेनॉल, सी ओ टू और एनर्जी, ठीक है। काफी कम एनर्जी बन रही होती है, काफी कम एनर्जी बनती है। ये चीज ध्यान रखना कि एरोबिक के केस में एनर्जी जो है वो काफी ज्यादा बनती है, एनारोबिक के केस में काफी कम बनती है, ठीक है। तो जब आपका कंप्लीट एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन का कंप्लीट एब्सेंस है, उस केस में बनता है इथेनॉल, सी ओ टू और एनर्जी। तुम देख रहे हो सी ओ टू बन रहा है, ठीक है, बहुत बढ़िया, ग्रेट। फिर हम बात करते हैं सेकंड, इसकी हम थोड़ी सी बात करेंगे। फिर हम बात करते हैं कि जब ऑक्सीजन पूरा प्रेजेंट है, ठीक है, तो ये तुम देख सकते हो this happens in yeast. पर जब मैं अभी मैं बात करने वाला हूँ प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन की, यहां तक सब में सेम, भले वो एरोबिक हो एनारोबिक हो, यहां तक सब में सेम होता है कि ग्लूकोज तो पायरुवेट में कन्वर्ट होगा। अब फर्दर इसका जो कन्वर्जन है वो डिपेंड करता है कि ऑक्सीजन किस मात्रा में प्रेजेंट है, ठीक है। हमने देख लिया कि अगर एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन नहीं है, तो ये इथेनॉल, सी ओ टू एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर ऑक्सीजन है तो फर्दर क्या होगा कि माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है, फर्दर क्या होगा कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो है आ, ये कन्वर्ट हो जाएगा into C O two, water and energy, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो यहां तक सब में प्रोसेस सेम चल रही थी। उसके बाद में जब हमने देखा कि अच्छा इससे आगे चेंजेस हैं, अगर डिपेंड करता है ऑक्सीजन की मात्रा पे, तो ऑक्सीजन अगर कम है, ऑक्सीजन अगर है ही नहीं, एब्सेंट है, तो इथेनॉल, सी ओ टू एनर्जी बनेगा। ऑक्सीजन अगर प्रेजेंट है तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर सी ओ टू, वाटर और एनर्जी बनेगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। और ये जो एनर्जी होती है ना काफी ज्यादा होती है as compare to anaerobic respiration. एक तीसरा केस भी है लैक ऑफ ऑक्सीजन।
जो कि हमारे ह्यूमन हमारे मसल सेल्स के अंदर होता है। वो कैसे होता है मैं तुमको बताऊंगा, ठीक है। जब ऑक्सीजन की कमी है, ऑक्सीजन की कमी का मतलब क्या भाई, तुम सोचो कि कमी का मतलब क्या होता है, ठीक है। चीज तो है पर कम है। जैसे कि किसी का अगर कोई बोलता है कि मेरे पास पैसों की कमी है, ठीक है, तो उसके पास पैसे हैं पर जितने होने चाहिए उतने नहीं है, ठीक है। वैसे यार लैक ऑफ ऑक्सीजन का ये मतलब होता है कि जितने ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है उतना ऑक्सीजन नहीं है, उतना ऑक्सीजन नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है, उस केस में क्या बनता है, लैक्टिक एसिड और एनर्जी बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑक्सीजन बहुत मात्रा में प्रेजेंट होता है, यहाँ पर बिल्कुल प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है। और यहाँ पर होता तो है पर बहुत ही कम प्रेजेंट होता है, रिक्वायरमेंट से कम प्रेजेंट होता है, ठीक है। So that is your third case. तो यहाँ तक याद रखना कि भाई सब में सेम होता है, इसके बाद में चीजें बदलती हैं। तो ये आपका यीस्ट में हो रहा होता है, ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ये ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये साइटोप्लाज्म है तो बच्चे बहुत बार क्या करते हैं कि यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया लिख देते हैं, <laughs> यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया लिख देते हैं और यहाँ पर साइटोप्लाज्म लिख देते हैं। नहीं, ऐसा ऐसा मत करना। इसको किस तरीके से याद रख सकते हो, देखो ये इस तरीके से पूरा चार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर साइटोप्लाज्म आ रहा है और यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया आ रहा है, यानी कि पहले साइटोप्लाज्म है बाद में माइटोकॉन्ड्रिया है। तुम इसको इस तरीके से याद कर सकते हो कि सी जो है वो एम के पहले आता है, इसलिए साइटोप्लाज्म पहले आएगा, तो तुमको याद आ जाएगा कि अच्छा यहाँ पर तो साइटोप्लाज्म ही था, यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया था, ठीक है, बढ़िया, ठीक, बहुत सही। अब ये जो लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी वाला एक केस है, लैक ऑफ ऑक्सीजन वाला, वो क्या है वो मैं तुमको बता देता हूँ। जब एथलीट्स भागते हैं, जब हम बहुत तेजी से भागते हैं तो उनको कभी कभी क्रैम्प्स हो जाते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि बहुत तेजी से भाग रहे हैं, बहुत तेजी से भाग रहे हैं, ठीक है, बहुत सही। अब इतनी तेजी से जब भाग रहे हैं तो उनको एनर्जी भी ज्यादा लगेगी, ठीक है। इसलिए तुमने देखा होगा कि जो हम बहुत तेजी से जो है वो इनहेल एक्सहेल करने लगते हैं, क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन की ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है। पर होता क्या है, एक लिमिट बाद, एक टाइम बाद में क्या होता है कि जितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, उतना ऑक्सीजन नहीं आ पा रहा, ठीक है। तो हमारे मसल सेल्स क्या करते हैं कि वो ऑक्सीजन की कमी में ही एनर्जी प्रोड्यूस कर देते हैं, ठीक है। तो एनर्जी तो बन रही होती है और उसके साथ साथ लैक्टिक एसिड भी प्रोड्यूस होता है, which is responsible for cramps, इसलिए क्रैम्प्स आ रहे होते हैं, ठीक है। तो हम सिंपल सा, बहुत सिंपल सा लॉजिक है, एक बार जो मैंने एक्सप्लेन किया उसको एक बार रिवाइंड करके देख लो, तुम्हारा खुद का दिमाग लग जाएगा इसके अंदर, ठीक है। अब हम समझते हैं ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम, ठीक, कि भैया ये तो हमने बात कर ली रेस्पिरेशन की कि सेल के अंदर क्या होता है। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा ब्रीथिंग साइड पर, ठीक है, थोड़ा सा ब्रीथिंग प्लस रेस्पिरेशन साइड पर बात करते हैं कि लंग्स के अंदर एक्चुअल में क्या होता है। ये तो हमने सेल के अंदर बात कर ली है, ठीक है। तो याद रखना कि भैया ग्लूकोज जो है वो पूरा, मतलब जैसे कि खाना जो है वो खाना पच चुका है, पचने के बाद में अब क्या होगा, पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट हो चुका है। तो जैसे कि हमारे यहाँ पर घर पर फूड डिलीवरी होती है, वैसे ही ग्लूकोज डिलीवरी हो गई सेल पे, ठीक है। अब जो सेल है उसने क्या किया, साइटोप्लाज्म में जाकर इसको पायरुवेट में कन्वर्ट कर दिया। फिर फर्दर ऑक्सीजन के प्रेजेंस के अकॉर्डिंग जो है वो तीन अलग अलग इसमें ब्रेकडाउन हो सकता है, खत्म बात, ठीक है। अब ये समझ लो तुम पूरा सिस्टम क्या है। ये आपके लंग्स हैं, लंग्स को किसने सराउंड कर रखा है, रिब्स ने सराउंड कर रखा है, क्योंकि ऑफकोर्स बहुत ही डेलिकेट ऑर्गन है, है ना, प्रोटेक्ट करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत से। जब हम एयर इनहेल करते हैं तो क्या होता है, तो हमारे लंग्स जो है वो फूल जाते हैं, है ना, तो हमारे लंग्स जो है वो फूल जाते हैं। तो अगर नॉर्मल पोजीशन ये होती है लंग्स की अभी, ठीक है, अगर नॉर्मल पोजीशन ऐसी है तो जब मैं इनहेल करूंगा तो फूल जाएंगे, फूलेंगे तो स्पेस ज्यादा घेरेंगे, तो कुछ ऐसा हो जाएगा, ठीक है, कुछ ऐसा हो जाएगा। तो ये जो पेंसिल है ना, ये मैंने क्यों यहाँ पर रखी है, ये मैंने यहाँ पर रखी है डायफ्राम को रिप्रेजेंट करने के लिए। किसको रिप्रेजेंट करने के लिए? डायफ्राम को रिप्रेजेंट करने के लिए। ये रहा आपका डायफ्राम, ठीक है। जब आप इनहेल करते हैं तो क्या होता है कि वो डायफ्राम नीचे चले जाएगा, सीधी सी बात है, क्योंकि आपका आपके लंग्स जो है वो फूलने वाले हैं, फूलेंगे तो डायफ्राम ऐसे नीचे चले जाएगा। तो ये देखो डायफ्राम जो है वो नीचे मूव कर जाता है, ठीक है, इनहेलेशन पे। जब एक्सहेलेशन होता है तो क्या होगा, वापस से लंग्स अपनी सेम पोजीशन पे आ जाएगा। तो जो जो आपका लंग्स फूल चुके थे वो वापस सेम पोजीशन पर आएंगे, तो डायफ्राम भी ऊपर आ जाएगा। तो ये देखो डायफ्राम मूव्स बैक, ठीक, बहुत से। अब यार अब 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 हमने ये समझ रखा है कि हम ऑक्सीजन जो है उसको इनहेल करते हैं, है कि नहीं, और कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसको करते हैं एक्सहेल। सही बात, बहुत सही बात। पर हमने आज तक ये नहीं समझा कि ये होता कैसे, ठीक है। तो देखो आगे है, हाँ चलो समझाता हूँ। देखो होता क्या है कि जब हम इनहेल करते हैं, ठीक है, तो ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हैं, बहुत सारी चीजें इनहेल करते हैं, पर तो अभी तो हम सिर्फ ऑक्सीजन पर फोकस करेंगे। हमने इनहेल किया, ठीक है, इनहेल करने के बाद में क्या होगा, ठीक है, इनहेल करने के बाद में क्या होगा कि आ, हमने इनहेल किया, एयर गई हमारे लंग्स तक पहुंची, यहाँ पे यहाँ से जो है वो आपके लंग्स तक पहुंची। अब ये पूरा पैसेज समझ लो ये कैसा होता है, क्योंकि आपको पूछा जा सकता है कि एयर कैसे ट्रैवल करेगी। मान लो अगर ऐसा पूछ लिया गया तो हमें डायग्राम याद होना चाहिए। तो यहाँ पर ये आपका नेजल पैकेज है, पैसेज है, उसके नीचे माउथ कैविटी, फिर आता है फेरिंग्स, फिर आता है लैरिंग्स, ठीक है, उस फेरिंग्स फिर लैरिंग्स। ये फेरिंग्स लैरिंग्स में बहुत दिक्कत होती है, तो इसको प्लीज ध्यान रखना, इसको आप पी एल की तरह याद रख सकती हो, ठीक है, या फिर पी एल टी की तरह याद रख सकते हो, फेरिंग्स, लैरिंग्स और ट्रैकिया, ठीक है। उसके बाद में नीचे आपकी रिंग्स ऑफ कार्टिलेज, ये क्या होती है basically, these are the these are C shaped rings, ठीक है, these are your C shaped rings, ठीक है, बहुत बढ़िया। इनका एक छोटा सा फंक्शन है, वो मैं तुमको बोलूंगा कि थोड़ा सा कष्ट करके अपने एन सी ई आर टी बुक में देखना, क्योंकि थोड़ा सा एन सी ई आर टी खोलना भी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एन सी ई आर टी तो खोलना ही है तुमको, पर अभी चलते चलते भी खोल के देखो एक बार, ठीक है। उसके बाद में फिर यहाँ पर आपका क्या होता है, यहाँ पर फर्दर ये जो ये है आपका ब्रोंकाई, ठीक है, ये है आपकी ब्रोंकाई। ब्रोंकाई फर्दर ब्रेकडाउन होते हैं ब्रोंकायोल्स में, ठीक है, ब्रोंकाई जो है वो फर्दर ब्रेकडाउन होते हैं ब्रोंकायोल्स में, ठीक, बहुत बढ़िया। तो ये रहा आपका ब्रोंकाई, ये फर्दर जो है वो ब्रेकडाउन हो रहा है ब्रोंकायोल्स में, यानी कि उसकी ब्रांचेस हैं, और फाइनली ये जो है आपकी ये है एल्वियोलाई, ठीक है। ये देखो ये आपके रेस्पिरेटरी ब्रोंकायोल्स हैं, ये यानी कि ब्रोंकाई की ब्रांचेस ब्रोंकायोल्स, और उस पर लगे हुए हैं ये एल्वियोलाई। मतलब तुम समझ सकते हो पेड़, पेड़ की ब्रांचेस, ब्रांचेस के ऊपर पत्तियां, ठीक है। तो आपका पेड़ क्या हो गया, पेड़ हो गया आपका ब्रोंकाई, उसके ऊपर की ब्रांचेस क्या हो गई ब्रोंकायोल्स, और उसके ऊपर लगे जो पत्ते हैं वो क्या हो गए एल्वियोलाई, ठीक है। बहुत आसान, बहुत बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अब मैंने क्यों बताया ये सब, देखो हमने इनहेल किया, ठीक है, और हमने एक्सहेल कर दिया, ठीक। इसके बीच में जो एक्सचेंज हो रहा है कि हमने कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर फेंक दिया और ऑक्सीजन को अंदर ले लिया, वो कैसे होता है? देखो, हमने ऑक्सीजन हमने इनहेल किया, ऑक्सीजन गया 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 गया। अब होता क्या है ना कि एल्वियोलाई जो होता है, this is the site of exchange, this is site of exchange. मतलब भैया, मतलब ये कि आपका जो ऑक्सीजन आया है, ठीक है, आपका जो अभी ऑक्सीजन आया है वो अब आपके ब्लड में जाएगा और आपकी पूरी बॉडी से जो कार्बन डाइऑक्साइड बना था, ये ये जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड बना था ना, ये इसी एल्वियोलाई के थ्रू फिर इसी हमारे सिस्टम के थ्रू बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो अभी आपने इनहेल किया, ठीक है, इनहेल किया और एक्सहेल कर दिया। इसमें हुआ क्या? इसमें हुआ ये कि आपकी पूरी बॉडी से जो कार्बन डाइऑक्साइड आया था वो जब मैंने एक्सहेल किया तो बाहर निकल गया, और उसी तरीके से जो मैंने ऑक्सीजन इनहेल किया था वो आया और मेरे ब्लड के अंदर एंटर करके जो है मेरी पूरी बॉडी में जो है वो जा चुका है, ठीक है। बहुत सही। इसको कैसे याद कर सकते हैं, याद करने का तरीका क्या है, इसको तुम और अच्छी तरीके से समझ पाओगे जब हम ट्रांसपोर्टेशन समझेंगे। तो पहले ट्रांसपोर्टेशन पर चलेंगे हम, ठीक है, बहुत बढ़िया। फिर हम लोग इस पर आएंगे तो तुमको पूरा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। बस इतना चीज इतनी चीज याद रखना कि एल्वियोलाई जो है it acts as site of exchange, ठीक है, साइट ऑफ एक्सचेंज। क्यों एक्सचेंज साइट ऑफ, क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है। ऑक्सीजन जो हमने इनहेल किया वो फाइनली हमारे ब्लड में जाता है। ये देखो, ये देखो कैपिलरी है, ये कैपिलरी है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से बाहर निकल रहा है और जो ऑक्सीजन हमने लिया है वो यहाँ से अंदर जा रहा है। ऐसा कुछ होगा, वो आगे तुमको समझाऊंगा, ठीक है, वेरी गुड। अब ब्लड के अंदर बेसिकली ब्लड के अंदर जो है haemoglobin is a pigment present in the R B Cs that gives blood its red colour. हमारे ब्लड का जो रेड कलर है वो किसके कारण है? हीमोग्लोबिन के कारण है, ठीक है। अब ब्लड के अंदर जो ऑक्सीजन जा रहा होता है वो किस तरीके से जाता है? वो क्या करता है कि हीमोग्लोबिन के साथ में बाइंड हो जाता है, बाउंड बना लेता है, मतलब बाउंड हो जाता है, ठीक है। ऑक्सीजन बाइंड विद हीमोग्लोबिन, ठीक, जो आरबीसीज के अंदर प्रेजेंट है, क्योंकि अब हमको पता है कि भाई ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट कैसे होगा, ब्लड से ही होगा। अब ब्लड में भी कैसे ट्रांसपोर्ट होता है? ब्लड के अंदर भी वो क्या करता है कि आरबीसीज के अंदर जो हीमोग्लोबिन होता है उससे जाकर बाइंड हो जाता है, ठीक है, और बन जाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन। और फिर फाइनली जाके जिस भी साइड पे उसको डिलीवर करना होता है ऑक्सीजन को, वो रुकता है और ऑक्सीजन निकल जाता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ब्लड क्या कर रहा है भाई? ब्लड का मेन काम तो क्या है कि ब्लड ही जो है आपको ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड सब ट्रांसपोर्ट करेगा, ठीक है, ग्रेट। अभी ये पूरा तुमको ट्रांसपोर्टेशन के बाद अच्छी तरीके से समझ में आएगा, चिंता मत करो। What is transportation? Transportation is a life process where substances synthesized or absorbed in one part of the body are carried to other parts of the body. जब मैंने बात की थी कि हमने खाने को एब्जॉर्ब कर लिया है, ठीक है, विलाय थे वहां पर, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स थे, याद करो अभी दस मिनट पहले पढ़ा था। वहां से जो खाना एब्जॉर्ब हुआ है, एब्जॉर्ब होने के बाद में, ठीक है, वो खाना हमारे सेल्स तक पहुंचा कैसे? तो वो खाना हमारे सेल्स तक पहुंचा ब्लड के थ्रू, ठीक है। और ट्रांसपोर्ट हमारी बॉडी के अंदर सबसे बड़ा रोल किसका है? ब्लड का है, क्योंकि यही सब चीजों के ट्रांसपोर्टेशन में हमें हेल्प करता है, ठीक है। Why is transportation important? भाई तुम खुद ही सोचो, जो खाना बन चुका है, जो खाना फाइनली स्मॉल इंटेस्टाइन में पूरी तरीके से डाइजेस्ट हो चुका है, अब उसका करेंगे क्या, उसका करेंगे क्या, ठीक है, उसको ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा। ये तो वैसी बात हो गई कि किसी, मान लो कि आप एक ऑनलाइन बिजनेस चलाते हो, ठीक है, आपको बहुत सारे ऑर्डर्स आए, ठीक है, आपने वो ऑर्डर्स पूरे बना दिए, रेडी कर दिए, पर उनको ट्रांसपोर्ट ही नहीं किया, तो उन ऑर्डर्स को एक्सेप्ट करने का मतलब क्या रहा? कुछ नहीं रहा, ठीक है। वैसे यहाँ पर भी जो खाना पच चुका है, अब जो फाइनली जो सिंपलर फूड आपका बन चुका है, वो उसका मतलब ही नहीं है जब तक आप उसको पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट नहीं करोगे, क्योंकि पूरी बॉडी, सारे बॉडी पार्ट्स को रिक्वायरमेंट है उस फूड की, ठीक है ना, तो बॉडी पार्ट्स तो सब खत्म हो जाएंगे, है कि नहीं? इसलिए ट्रांसपोर्टेशन इंपॉर्टेंट है। प्लांट्स के अंदर ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है? सो प्लांट्स के अंदर क्या होता है, a group of special cells forming vascular tissue transport water and nutrients to all parts of the plants. Basically xylem and phloem, ये जो आपके टिश्यूज हैं, ठीक है, these are responsible for the transport of water, minerals and food in the plants. Xylem जो है उसका काम है पानी और मिनरल्स का ट्रांसपोर्ट करना सॉइल से, ठीक है। फ्लोएम का काम है कि जो फोटोसिंथेसिस में खाना बना है उस खाने को अब बाकी के प्लांट में कैसे ट्रांसपोर्ट किया जाए, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो जाइलम का काम है पानी और मिनरल्स का ट्रांसपोर्ट करना, फ्लोएम का काम है कि वो फोटोसिंथेसिस के जो प्रोडक्ट बन चुके हैं उसको ट्रांसपोर्ट करें, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब पानी ना दो तरीकों से ट्रांसपोर्ट हो सकता है, इसको मैंने बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन कर रखा है ट्रांसपोर्टेशन के लेक्चर में, वो अकेला ही लेक्चर काफी बड़ा था, ठीक है। तो अगर तुमको बहुत डिटेल में समझना है तो वहां पर जाकर समझ सकते हो। अभी मैं तुमको बता देता हूँ किन किन तरीकों से हो सकता है। पहला तो है ट्रांसपीरेशन, ठीक है। होता क्या है, सरल सी भाषा में क्या होता है कि मान लो ये है आपका पेड़, ये आपका प्लांट है, ठीक है, ये आपका पेड़ है, ठीक, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर क्या है, ऐसे सेल्स हैं आपके, बहुत सारे सेल्स है, सेल्स है, सेल्स है, सेल्स है। ये एक तरीका बता रहा हूं मैं आपका, एक तरीका मैं बता रहा हूं जिसके थ्रू जो है वो पानी आपका ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। तो ये आपके सारे ग्रुप ऑफ सेल्स हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। ये आपके पानी के मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, ये जो है आपके पानी के मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक, बहुत बढ़िया। अब दिन का वक्त है, ट्रांसपीरेशन के कारण हुआ क्या कि ये जो पानी का मॉलिक्यूल है उसका लॉस हो गया, ये जो पानी का मॉलिक्यूल है उसका लॉस हो गया। अब तुम सोचो, मैं इसको यहाँ पर रीड्रॉ कर रहा हूं, मैंने क्या बोला कि ये इसको पूरा इधर रीड्रॉ किया मैंने, ठीक है, कि पानी का मॉलिक्यूल, पानी के मॉलिक्यूल का लॉस हो चुका है, किसके किसके कारण? ट्रांसपीरेशन के कारण। Water vapour lost from leaf pores in transpiration, पानी का लॉस हो चुका है। अब यहां से पानी जो है वो जा, जा चुका है, तो कि, क्या बचा? ऐसा कुछ बचेगा, है कि नहीं, है कि नहीं? इसको मैंने रीड्रॉ कर दिया यहाँ पर, यानी कि यहाँ से जो है, यहाँ से जो है पानी तो जा चुका है, यहाँ पर अब वैकेंसी क्रिएट हो चुकी है, ठीक है। तो क्या होता है, वैकेंसी क्रिएट हुई तो क्या होगा कि यहाँ से ये इधर आ जाएगा पानी का मॉलिक्यूल, ठीक है, बहुत सही। अब अगर यहाँ से वहां पर चलेगा तो क्या होगा, यहाँ पर तो पानी का मॉलिक्यूल आ जाएगा, पर यहाँ पर वैकेंसी क्रिएट हो जाएगी, है ना, यहाँ पर वैकेंसी क्रिएट हो जाएगी, तो ये यहाँ पर आ जाएगा, फिर ये इसकी जगह पर आ जाएगा, फिर ये इसकी जगह पर आ जाएगा। अच्छी तरीके से याद करना हो तो कैसे याद कर सकते हो? हम जब लाइन में खड़े होते हैं तो क्या होता है कि जब लाइन में खड़े होते हैं तो मान लो कि किसी एक का नंबर आया तो वो जगह खाली हो गई, उसकी जगह हम जाके खड़े होते हैं, फिर हमारा नंबर आया तो हमारी जगह खाली हो गई, हमारे पीछे वाला हमारे जगह पर आ जाएगा। वैसे इस तरीके से पानी जो है वो इसमें ऊपर ऊपर जा रहा होता है, ठीक है। तो इसका लॉस हो गया, फिर ये इसकी जगह पर चलेगा, फिर ये इसकी जगह पर चलेगा, फिर ये इसकी जगह पर चलेगा, ये इसकी जगह पर, ये इसकी जगह पर, ये इसकी जगह पर। फाइनली फाइनली जब ये आखिरी में जब पानी जा चुका है तब क्या होगा? तब सिंपल सी बात है कि इसको कहीं ना कहीं से पानी लेना पड़ेगा। तो क्या करता है कि ये रूट से पानी जो है वो एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। और इस तरीके से पानी जो है वो ट्रांसपोर्ट हो रहा है। तुम देख सकते हो पानी एक तरीके से ट्रांसपोर्ट ही हो रहा है इस केस में, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक ट्रांसपिरेशन वाला तरीका है, इसको ब्रीफली समझना मैंने समझा रखा है, ठीक है, जाकर देख सकते हो। मैंने क्या बताया वही है कि ट्रांसपिरेशन के थ्रू क्या हो रहा है कि पानी का लॉस हो रहा है, वही पानी ऊपर जाते जा रहा है, वाटर मॉलिक्यूल जो है वो शिफ्ट होते जा रहा है। फाइनली नीचे क्या हुआ यहाँ पर कि आप कोई चारा नहीं उसके पास में, तो वो क्या होता है कि पानी, फिर क्या होता है कि रूट के थ्रू पानी को एब्जॉर्ब किया जाता है, क्योंकि उसको जरूरत तो है, तो रूट के थ्रू पानी को एब्जॉर्ब किया जाता है और इस तरीके से पानी फिर ऊपर ट्रैवल कर रहा होता है। एक और तरीका है आपका रूट प्रेशर के थ्रू। रूट प्रेशर वाला तरीका जो है वो भी एक बहुत ही ईजी तरीका है, है ना। तो इसके अंदर आपके रूट्स के अंदर होता है पानी plus minerals, roots consist of water plus minerals both. और यहाँ यहाँ पर जो है सॉइल में भी आपका पानी प्लस मिनरल दोनों होता है। ये सॉइल है और ये आपका रूट हो गया, ठीक है, बहुत बढ़िया। प्लांट बहुत ही चतरा है, प्लांट बहुत ही चालाक है। इसने क्या किया, इसने क्या किया, बहुत ही चालाक, बहुत चालाक, बहुत ही चालाक। ये क्या करता है कि अपना ए टी पी खर्च करके, ठीक है, अपनी अपना ए टी पी या फिर अपना अपनी जो है वो एनर्जी खर्च करके ये क्या करता है कि कुछ मिनरल्स को जो है वो अंदर ले लेता है। कुछ आयन जो है या फिर मिनरल्स आयन जो भी कह लो, हम आयन्स कहते हैं, ठीक है, कुछ आयन्स को जो है वो अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। कैसे? अपने एनर्जी खर्च करके। जैसे ही अपनी एनर्जी खर्च करके कुछ आयन्स को अंदर लेता है, अब क्या होगा कि अंदर पानी और मिनरल्स दोनों थे, आपने जैसी या फिर आयन्स बोल लो या फिर मिनरल्स बोल लो, ठीक है, अब जैसे आपने मिनरल्स को एब्जॉर्ब किया, मिनरल्स की मात्रा बढ़ गई और पानी की कम हो गई, क्योंकि पहले मान लो अगर पचास पचास की मात्रा में थे तो अब साठ और चालीस की मात्रा में हो गए। यानी कि क्या हुआ, इन शॉर्ट क्या हुआ कि सॉल्यूट सॉल्यूट की मात्रा बढ़ गई, सॉल्वेंट की कम हो गई, है कि नहीं, सॉल्यूट की मात्रा बढ़ गई और सॉल्वेंट की कम हो गई, ठीक है। तो अब क्या होने वाला है कि अंदर पानी की मात्रा है कम, बाहर पानी की मात्रा है ज्यादा, तो पानी जो है बाहर से अंदर फ्लो कर जाएगा। समझ गए पूरा खेल? इसने ये सब खेल इसलिए खेला ताकि पानी जो है वो अंदर आ सके। तो क्या किया गया, अपनी ए टी पी खर्च करके प्लांट ने अपनी प्लांट ने अपनी ए टी पी खर्च करके क्या किया कि सॉइल से आयंस एब्जॉर्ब किए। अब जैसे इसने सॉइल से आयन एब्जॉर्ब किए, अंदर आयंस की मात्रा बढ़ गई, पानी की मात्रा कम हो गई, ठीक है, बहुत सी।
तो जो पहले बाहर और अंदर सेम सेम लग रहा था, अब क्या हुआ कि अंदर पानी की मात्रा तो कम हो ही चुकी है। अब पानी की मात्रा अंदर कम हुई तो हमको पता है कि भाई चीजें हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन में जाती है, तो बाहर पानी की मात्रा ज्यादा है, अंदर पानी की मात्रा कम हो गई क्योंकि आयंस की मात्रा बढ़ गई, तो पानी बाहर से अंदर फ्लो कर जाता है और इसलिए इस तरीके से पानी जो है फिर ट्रांसपोर्ट होता है। एक और इसके अंदर आपका फूड कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, तो ट्रांसलोकेशन के थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत ही सही। अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि जाइलम जो है, मतलब जाइलम का जो डायरेक्शन है वो सिर्फ ऊपर की साइड, यानी कि यूनिडायरेक्शनल, ठीक है। जाइलम सिर्फ एक ही डायरेक्शन में वाटर ट्रांसपोर्ट कर सकता है, नीचे से ऊपर, ठीक है, बहुत बढ़िया। फ्लोएम का ऐसा नहीं है, फ्लोएम का बाय डायरेक्शनल है, नीचे भी और ऊपर भी दोनों जगह पर वो ट्रांसपोर्ट कर सकता है। क्योंकि यार सीधी सी बात है कि आपका लीफ के अंदर मान लो फोटोसिंथेसिस हो रहा है, ठीक है, तो ऐसा तो है नहीं कि उस लीफ के ऊपर कोई पार्ट नहीं है प्लांट का, या फिर उस लीफ के नीचे कोई पार्ट नहीं है प्लांट का, है ना, दोनों जगह पर पार्ट्स हैं, तो उन दोनों जगहों पर फूड को ट्रांसपोर्ट करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसलिए जो फ्लोएम का ट्रांसपोर्ट होता है वो बाय डायरेक्शनल होता है, नीचे भी और ऊपर भी, और आपका जो जाइलम होता है उसका जो फ्लो होता है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगर तुमको ट्रांसलोकेशन पूरा डिटेल में समझना है तो वो मैंने वीडियो के अंदर बता रखा है ट्रांसपोर्टेशन वाले, तुम डिटेल में जाकर समझना चाहते हो तो उसमें जाकर समझ सकते हो, मैंने तुमको दोनों ऑप्शन दे रखे हैं, तुम पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर ये बात कर ली है। ऑल राइट, तो अभी हम बात करते हैं ब्लड की, इंसानों पर आ जाते हैं हम, ठीक है। ब्लड क्या है भाई, पूरी बॉडी के अंदर चीजों को ट्रांसपोर्ट करने के लिए ब्लड का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। It is transport liquid which is pumped by heart, ठीक है, बेसिक सी चीज है, ठीक। इतना हमको पता है कि हमारी बॉडी का ये कनेक्टिव टिश्यू है, ठीक है। मेन कंपोनेंट्स क्या है ब्लड के भाई, ब्लड के मेन कंपोनेंट्स है प्लाज्मा, एरिथ्रोसाइट्स यानी कि आरबीसीज और ल्यूकोसाइट्स यानी कि डब्ल्यूबीसीज। तो आ गया हमारा प्लाज्मा, ठीक है, आरबीसीज एंड डब्ल्यूबीसीज। इनके फंक्शन क्या क्या है वो हम लोग देख रहे थे। इसके अंदर एक और चीज जो कि है प्लेटलेट्स, यहाँ पर इंक्लूडेड नहीं है, तो प्लेटलेट्स भी इसमें होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। प्लाज्मा का क्या है scene, plasma constitutes about fifty five percent of the blood volume, बहुत ही बढ़िया। Plasma contains ninety one to ninety two percent water, seven percent proteins. इसमें कुछ याद करने लायक है नहीं, मतलब इसमें कुछ समझने लायक है नहीं, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी चीज है, ठीक है, बहुत से। तो मतलब ब्लड का पचपन परसेंट तो आपका प्लाज्मा है, बहुत ही बढ़िया, ग्रेट। अब बात करते हैं आरबीसीज की, red blood cells. Red blood cells का मेजर फंक्शन क्या है, जैसे कि हमने अभी देखा था कि ब्लड के अंदर आपका ऑक्सीजन कैसे ट्रांसपोर्ट हो रहा था, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हो रहा था with the help of red blood cells, right. मैंने तुमको बताया था ना, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट हो रहा था to all the parts of the body through red blood cells. उसके अंदर भी हीमोग्लोबिन के थ्रू, वो हीमोग्लोबिन से बाइंड करके ऑक्सीहीमोग्लोबिन बनाता है। तो रेड ब्लड सेल्स का काम क्या है, transport oxygen to all parts of the body from lungs and take back C O two the lungs, ठीक है। तो सारी आपके बॉडी पार्ट्स तक ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करना और वहां से कार्बन डाइऑक्साइड लेके वापस लंग्स तक लेकर आने का काम आपका आरबीसीज का है, ठीक है। ये किसका, अगेन आरबीसीज किसमें, ब्लड में, ठीक है। फिर आते हैं white blood cells. White blood cells का क्या काम है, they help in fighting diseases and attack the foreign bodies in the blood, ठीक है, बहुत बढ़िया।
ग्रेट, समझने लायक कुछ है नहीं इसमें। Blood platelets they are responsible for controlling bleeding और क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। जब हमको लगती है, लगने के बाद में ऐसा तो है नहीं कि अगर हमको दस साल पहले यहाँ पर हाथ पे लगी थी तो आज भी वो जख्म है, नहीं, अभी वो जख्म दिखती नहीं है, ठीक है, बस छोटा सा उसका निशान दिखता है। तो वहां पर क्या होता है कि जब वो जख्म होती है उसके बाद में धीरे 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 क्लॉटिंग होने लगती है, आपने देखा होगा पपड़ी जम जाती है, ठीक है। तो ये काम किसका है? ब्लड प्लेटलेट्स का, ठीक है। क्योंकि अगर सोचो अगर वो जख्म भरेगा नहीं तब तक वहां से ब्लीडिंग होती रहेगी, ठीक है, और तब तक वहां से ब्लीडिंग होती रहेगी तो ब्लड लॉस होगा। तो ये क्या करता है कि ब्लीडिंग कंट्रोल करता है, एक बात तो ये हो गया, और दूसरा है क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, यानी कि वहां पर क्या करता है, ब्लड क्लॉट हो जाता है तो ब्लड फर्दर वहां से निकलता नहीं है बाहर, और धीरे धीरे फिर वो जख्म जो है वो आपकी भर जाती है। ब्लड के फंक्शन समझ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये तुम्हारी आ, लिखने वाली एग्जाम होती तो ये पॉइंट्स बहुत काम आते हैं तुमको। Blood provides the body cells with oxygen and removes carbon dioxide, सीधी सी बात है। ब्लड ट्रांसपोर्ट न्यूट्रि भाई ट्रांसपोर्टेशन का सारा काम ब्लड का है, ठीक है। Blood transports nutrients and hormones, forms clot to prevent blood loss, regulates the body temperature और brings waste products to the kidneys and liver, ठीक है। तो सारे जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है उसको किडनी और लिवर तक लेकर आता है, ठीक है। ब्लड ट्रांसपोर्ट कैसे होता है? तो ब्लड को ट्रांसपोर्ट करने के लिए आपके पास में ये ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है। ब्लड वेसल्स भी आपकी तीन तरीकों की है, ठीक है, आर्टरीज, वेन्स और कैपिलरीज, ठीक है। These arteries क्या होती है? These are the blood vessels which carry blood away from the heart to various organs of the body. देखो इन सबका काम जो है वो ब्लड कैरी करने का ही है, पर थोड़ा सा अलग अलग फंक्शन है। जैसे कि जैसे जो आपकी आर्टरीज हैं ये क्या करती हैं कि ये ब्लड को, ये ऐसी ब्लड वेसल्स होती हैं जो कि ब्लड को हार्ट से दूर लेकर जाती है, यानी कि हार्ट से बाकी बॉडी पार्ट्स तक लेकर जाती है, ठीक है। उन्हें हम कहते हैं आर्टरीज, ठीक है। तो है तो ब्लड वेसल ही, पर ये फंक्शन है उसका, ठीक है। वेन्स का क्या फंक्शन होता है? तो वेन्स जो आपकी होती हैं, veins are the blood vessels which carry blood towards the heart from various parts of the body. तो तुम कह सकते हो कि हार्ट के लिए आर्टरी जो है वो एक विलन है और वेन जो है वो एक हीरो है। क्यों? इस तरीके से कैसे याद कर सकते हो? क्योंकि आर्टरी क्या करती है, ब्लड को जो कि इसका चहीता है हार्ट का, ठीक है, उसको हार्ट से दूर लेकर जा रही है, ठीक है। और वेन्स जो है वो हीरो इसलिए है क्योंकि वो ब्लड को हार्ट के पास लेकर आ रही है, है कि नहीं? बहुत बढ़िया, ठीक है, वेरी गुड, अमेजिंग। थर्ड आता है आपका कैपिलरीज। कैपिलरीज का क्या काम होता है? Capillaries are tiny blood vessels connecting arteries to veins, ठीक है। ये मैं तुमको समझाऊंगा आगे, पर इतना समझो कि आर्टरीज और वेन्स के बीच का जो कनेक्शन है ना वो हो गया आपका कैपिलरीज, ठीक है। कैसे समझ सकते हो तुम? ऐसे समझाता हूं, बहुत लेम एग्जांपल है पर समझ लो। ये आपका एक रोड है, ठीक है, यहाँ पर आपका बीच में जो है वो ये आपका दूसरा रोड है, ठीक है, ये आपका दूसरा रोड है, ठीक, वेरी गुड। अब सीधी सी बात है, है ना, सीधी सी बात है अगर आपको यू टर्न लेना है, अगर आपकी गाड़ी ऐसे जा रही है तो आपको यू टर्न लेना है तो यहां से लेना पड़ेगा, यहां से, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये जो आपका एरिया है ये इस रोड को और इस रोड को कनेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ सिमिलरली आपके बॉडी के अंदर भी आर्टरीज और वेन्स के बीच का जो कनेक्शन वाला काम है वो कैपिलरीज करती है, कुछ इस तरीके से, ठीक है, बहुत से। अब समझते हैं हार्ट को, ठीक है, अब समझते हैं हम हार्ट को। उससे समझ उसको समझने से पहले मैं तुमको कुछ टर्म्स क्लियर कर देता हूँ। ऑक्सीजनेटेड ब्लड का क्या मतलब होता है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड का ये मतलब होता है कि blood which is rich in oxygen. Deoxygenated का क्या मतलब होता है? Blood which is not rich in oxygen, या फिर ब्लड जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत ज्यादा है, ठीक है। अब पूरी प्रोसेस मैं तुमको ब्रीफली ओरली समझाता हूँ, ठीक है। होता क्या है कि हम जब इनहेल करते हैं, ठीक है, हमारे अंदर ऑक्सीजन आया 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 आया, एल्वियोलाई, अब याद करो एल्वियोलाई पर एक्सचेंज होता है, ठीक है। हुआ क्या कि वहां पर एक्सचेंज होने वाला है, ठीक है। कैसे एक्सचेंज होने वाला है? ऑक्सीजन जो है बाहर से अब लंग्स, हमारे लंग्स के अंदर जाएगा, मतलब ब्लड ब्लड के अंदर जाएगा, और जो पूरी बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड जमा किया गया था वो उस एल्वियोलाई के थ्रू, लंग्स के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर निकलेगा, ठीक है। तो अब समझ लो कि ऑक्सीजन जो है वो हमारे ब्लड के अंदर पहुंच चुका है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल चुका है। ये पूरी एक साइकिल बनती है, मैं तुमको समझाता हूँ, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब वो ब्लड जो है वो ब्लड अलग अलग बॉडी पार्ट्स में जाएगा, क्यों? क्योंकि सबको ऑक्सीजन की जरूरत है, ठीक है, बहुत बढ़िया। वो जो ब्लड है वो ऑक्सीजन रिच ब्लड जो है, कौन सा ब्लड? ऑक्सीजन रिच ब्लड जो है वो ऑक्सीजन रिच रिच ब्लड जाता है हमारी बॉडी पार्ट्स पे, ठीक है, हमारे बॉडी पार्ट्स पे पहुंचता है, ठीक है, अलग अलग जगह पर जाता है, सेल्स में जाता है, वहां पर वो ऑक्सीजन का कंजम्पशन हो जाता है और अगेन उस ब्लड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड आ जाता है, ठीक है। तो हुआ क्या था कि लंग से अब ये जो ब्लड हमारा बहुत सारा ऑक्सीजन लेकर जा रहा था, जिसको हम कह रहे थे ऑक्सीजनेटेड ब्लड, जैसे ये सेल्स के पास पहुंचा, थोड़ी टाइम बाद क्या हुआ, थोड़े टाइम बाद ये हुआ कि जो भी उसके अंदर ऑक्सीजन था वो तो सब सेल्स ने कंज्यूम कर लिया और बदले में कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड को दे दिया। तो पहले जो ब्लड के पास में बहुत सारा ऑक्सीजन था, अब ब्लड के पास में बहुत सारा कार्बन डाइऑक्साइड है। तो पहले जब ब्लड के पास में बहुत सारा ऑक्सीजन था उसको हम कहते थे ऑक्सीजनेटेड ब्लड। जब वो ब्लड अलग अलग सेल्स मतलब अलग अलग जगह पर पहुंचा बॉडी के अंदर, ऑक्सीजन यूटिलाइज किया गया, फिर उस ब्लड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड डाला गया, ठीक है। तो अब जो है ब्लड बन गया है डीऑक्सीजनेटेड। अब ब्लड कैसा बन गया है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो बन चुका है, ठीक है, बहुत बढ़िया। फिर वापस से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है हमारे लंग्स में जाता है, वापस से वही एक्सचेंज होता है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है, ऑक्सीजन अंदर आता है और वही सब होता है। इसके बीच में, इस पूरी प्रोसेस के बीच में आता है आपका हार्ट, ठीक है। अब हम समझेंगे हार्ट कैसे काम करता है, ठीक है, बहुत ईजी है, हम समझेंगे हार्ट कैसे काम करता है, ठीक है। शुरुआत कुछ इस प्रकार होगी, बीच में शुरुआत हो रही है, ठीक है, इस कहानी की शुरुआत बीच में से हो रही है, ठीक है। हुआ क्या कि पूरी बॉडी से आपका डी, मतलब इतना समझो कि ये तुम्हारा ना पंपिंग सेंटर है, यहाँ पर ब्लड जो है वो दो बार आएगा। कैसे आएगा तुमको समझाता हूँ। अभी बीच में से, स्टोरी के बीच में से क्या हो रहा है, हम बात कर रहे हैं कि पूरी बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो आ रहा है, ठीक है, ये स्टोरी का बीच में का पार्ट है। पूरी बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो आ रहा है, ठीक है। अब यहां पर ये आपका हार्ट को जिस प्रकार दिख रहा है, ठीक है, हार्ट के अंदर ब्लड कैसे आ रहा है, तो सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा से जो ब्लड है वो एंटर करता है। कैसा ब्लड? Deoxygenated blood. कैसा ब्लड? Deoxygenated blood. पूरी बॉडी से डी, जो हमने बात की कि अभी पूरी बॉडी से, पूरी बॉडी को ऑक्सीजन दे दिया गया है, पूरी बॉडी के पास में कार्बन डाइऑक्साइड आ चुका है। अब वही वो जो ब्लड है वो पूरा ब्लड जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड है पहुंचता है हार्ट पर। जो भी हमारे ऊपर के बॉडी पार्ट्स हैं, ठीक है, वहां से जो ब्लड आता है वो सुपीरियर वेना कावा से आता है, ठीक है, और जो भी हमारे बॉडी के लोअर पार्ट्स हैं वहां से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है वो आता है इंफीरियर वेना कावा से। एक क्वेश्चन मैं तुमसे करूंगा, अगर वेना कावा ब्लड को हार्ट के पास लाने का काम कर रही है तो क्या वेना कावा एक आर्टरी है या फिर क्या वेना कावा एक वेन है? ठीक है, बहुत बढ़िया। तो पूरी बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो अब हमारे हार्ट में आ चुका है, ठीक है। अपर बॉडी के पार्ट से आया तो सुपीरियर वेना कावा से आया और इंफीरियर वेना कावा से आया, पर आया जरूर है, ठीक है, आया जरूर है। बहुत बढ़िया, थोड़ा सा इसको ग्रेट, ठीक है, वेरी गुड। अब क्या हुआ, अब क्या हुआ कि ये ब्लड आया, कहाँ पहुंचा? ये पहुंचता है राइट एट्रियम में। ये समझने से पहले हमको समझना इंपॉर्टेंट है कि आपके हार्ट के अंदर होते हैं चार चेंबर्स, ठीक है, पहला ये, दूसरा ये, तीसरा ये और ये चौथा ये। तो आपके हार्ट के अंदर चार चेंबर्स होते हैं। ऊपर के जो होते हैं उन्हें हम कहते हैं एट्रियम, तो ये हो गया आपका राइट एट्रियम, ये हो गया आपका लेफ्ट एट्रियम, ठीक है। नीचे के जो होते हैं उनको हम कहते हैं वेंट्रिकल, ये हो गया आपका राइट वेंट्रिकल, ये हो गया आपका लेफ्ट वेंट्रिकल। तुम बोलोगे भैया तो लेफ्ट है, नहीं, तुम अगर थोड़ा सा समझ के देखोगे तो वो राइट है और ये लेफ्ट है, ठीक है, ग्रेट। तो पूरी बॉडी से आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो आया, कहाँ आया, कहां से आया? सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा से, और कहां पे आया? राइट एट्रियम में, ठीक है। इसके बाद में क्या होगा, राइट एट्रियम से ये जो ब्लड है, राइट एट्रियम से ये जो ब्लड है आपका, ये जाता है आपके राइट वेंट्रिकल में, ठीक है। तो राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आपका ब्लड गया। बीच में आपको ये जो वॉल्व दिख रहा है ये होता है वॉल्व, ये जो दिख रहा है ना आपको ऐसा, ये होता है वॉल्व, ठीक है। वॉल्व का काम क्या है? ब्लड के बैक फ्लो को प्रिवेंट करना। भाई ब्लड जो है वो उल्टा पीछे ना चला जाए, उसको प्रिवेंट करने के लिए वॉल्व होता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। क्या हुआ अब, राइट एट्रियम से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो राइट वेंट्रिकल में आया। अब यहां से क्या होगा, यहां से ब्लड जो है वो निकल जाएगा लंग्स की तरफ। क्यों जाएगा लंग्स की तरफ? क्योंकि जब ब्लड लंग्स की तरफ जाएगा तभी तो एल्वियोलाई के थ्रू लंग्स के अंदर ऑक्सीजन आएगा और ये कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाएगा, ठीक है। तो ये देखो पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू, ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू जो है आपका जो ब्लड है वो जा रहा है अब लंग्स की तरफ। कहाँ जा रहा है? लंग्स की तरफ, ठीक है। तो आप समझो कि ये पूरा जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड, वो पहुंच चुका है लंग्स की तरफ, ठीक है। अब इमेजिन करो क्या हो रहा होगा यार, ये गया लंग्स में, लंग्स में आपका जो एल्वियोलाई है, जो एल्वियोलर सैक है, वो साइट ऑफ एक्सचेंज होता है। तो ये सारा का सारा जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो उसके थ्रू लंग्स में जाके बाहर निकलने वाला है, और जो हमने ऑक्सीजन इनहेल किया था, ठीक है, वो ब्लड के अंदर आने वाला है, ठीक है। तो इमेजिन करो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल गया और ऑक्सीजन अंदर आ चुका है, बहुत बढ़िया। अब ऑक्सीजन के अंदर, अब ब्लड के अंदर ऑक्सीजन आ चुका है, ठीक है, वेरी गुड। अब जो आपका ब्लड है वो ऑक्सीजन रिच हो चुका है वापस से, ठीक है, तो अब वो वापस से हार्ट में आएगा, ठीक है। वापस से हार्ट में कैसे आएगा? इस पल्मोनरी वेन से, ये देखो दिख रही है, ये देखो दिख रही है, इन पल्मोनरी वेन से जो है वो अब आपका जो आपका जो ब्लड है वो हार्ट में आने वाला है, ठीक है, हार्ट में जो है वो आने वाला है, पहुंच गया, ठीक है, पहुंच गया, ठीक है। कहां पर पहुंचा? लेफ्ट एट्रियम में। कहां पर पहुंचा? लेफ्ट एट्रियम में, ठीक है। तो पूरी मतलब आपके लंग्स से जो आपका जो ब्लड है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड अब पहुंचा है पल्मोनरी वेन के थ्रू लेफ्ट एट्रियम में, फिर यहां से जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, ठीक है, और फिर यहां से ये जो आयोटा है, है ना, इस आयोटा के through, A O R T A, aorta के थ्रू जो है वो पूरी बॉडी में पहुंच जाएगा, ठीक है, पहुंच जाएगा। अब मुझे बताना आयोटा क्या है? Is aorta an artery और अ when? Simple सा गणित है भैया, सिंपल सा गणित है, तुमको मैंने बता रखा है कि कौन जो है वो ब्लड को हार्ट के पास लेकर आता है, कौन ब्लड को हार्ट से दूर लेकर जाता है, ठीक है, वेरी गुड। वापस एक बार समझते हैं, ठीक है। ये कहानी बीच में शुरू होती है, पूरी बॉडी से जो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ठीक है, वो पहुंचता है आपके हार्ट में, ठीक है। लंग्स से में जाने से पहले ये हार्ट में आता है, हार्ट में पहुंचता है, कैसे पहुंचता है? वेना कावा के through, upper body part superior vena cava, lower body parts inferior vena cava. ये ब्लड कैसा है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। एंटर करता है हार्ट में, कहां पर एंटर करेगा? राइट एट्रियम में। ये हार्ट का घर है आपका, इसमें चार कमरे हैं। राइट एट्रियम में एंटर करता है, राइट एट्रियम में एंटर करने के बाद में पहुंचता है राइट वेंट्रिकल में, ठीक है, बहुत बढ़िया। बीच में होता है आपका एक वॉल्व जिसको हम कहते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व। ये वॉल्व क्या करता है? ये वॉल्व प्रिवेंट करता है ब्लड के बैकफ्लो को, कि ब्लड पीछे ना जाए। राइट एट्रियम से गया राइट वेंट्रिकल में, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब यहां से ब्लड जो है आपके लंग्स में जाएगा, तो वो कैसे जाएगा? इस पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। ये देखो, ये देखो, ये गया है लंग्स में। अब आपको पता होना चाहिए कि लंग्स में क्यों जा रहा है भाई, सीधी सी बात है, ब्लड के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड बहुत सारा भरा हुआ है, तो उसको बाहर निकालने के लिए और ऑक्सीजन वापस से ब्लड में डालने के लिए वो लंग्स में जा रहा है। वहां पर एल्वियोलाई पे ये हुआ site of exchange, carbon dioxide बाहर निकला, ऑक्सीजन अंदर आया, फिर कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स के थ्रू बाहर निकल गया। ये हमने समझ लिया था, बहुत बढ़िया। अब ब्लड जो है वो ऑक्सीजनेटेड है, उसके अंदर ऑक्सीजन है, वहां से वापस से ब्लड आता है कहां पर? लंग्स से वापस से आपका जो ब्लड है वो कहां पर आता है? हार्ट में आता है, ठीक है। कहां से आता है? ये देखो, पल्मोनरी वेन से आता है, ठीक है, बहुत बढ़िया, पल्मोनरी वेन से आता है, ठीक है। एंटर करता है आपके लेफ्ट एट्रियम में, ठीक है। अब कहां पर एंटर कर रहा है? लेफ्ट एट्रियम में कर रहा है। यहां से गया आपके राइट लेफ्ट वेंट्रिकल में, ठीक है। यहाँ पर भी बीच में वॉल्व है जिसको हम कहते हैं बाइकस्पिड वॉल्व, ठीक, ग्रेट। यहां से आपके गया ये लेफ्ट वेंट्रिकल में, और फिर यहां से आयोटा के थ्रू आपके फाइनली सारे बॉडी पार्ट में चले जाता है। यानी कि एक साइकिल में ब्लड जो है आपका दो बार हार्ट में आता है। पहली बार जब वो डीऑक्सीजनेटेड होता है और दूसरी बार जब वो ऑक्सीजनेटेड होता है। तुम ये समझो कि ब्लड को अगर लंग्स में जाना होता है तो वो हार्ट के थ्रू ही जाता है, ठीक है। जैसे कि क्या होता है, <laughs> जैसे कि हम जब वॉशरूम जाते हैं, ठीक है, स्कूल में जब हम वॉशरूम जाते हैं तो क्या होता है कि हम इधर उधर घूम के ही आते हैं, है ना, हम सीधे कभी भी क्लास नहीं पहुंचते हैं। वैसे ही आपका जो ब्लड है वो सीधा लंग्स में नहीं जाता, वो हार्ट के थ्रू ही जाता है, तुमने देखा होगा, है ना। ग्रेट। तो ये देखो डबल सर्कुलेशन, इसको हम डबल सर्कुलेशन बोलते हैं। पूरी बॉडी से ये vena cava from the body, पूरी बॉडी से ये देखो, ये अपर बॉडी पार्ट से, ये लोअर बॉडी पार्ट से जो है, हाँ सॉरी, हाँ चलो ये इसमें अपर अपर लोअर नहीं, उसमें एक ही वेना कावा दिखा दिया है। तो ये वेना कावा है और वेना कावा के थ्रू जो है आपका, ये देखो वेना कावा के थ्रू जो है आपका ब्लड आ रहा है राइट एट्रियम में, यहाँ से गया राइट वेंट्रिकल में, फिर यहाँ से ये देखो ये जा रहा है आपका, ये जा रहा है आपका कहाँ पर, लंग्स में, ठीक है। अब देखो जरा, ये गया तो आर्टरी से, पर ब्लड के पास आए, हार्ट के पास आएगा वेन से, है ना, क्योंकि आर्टरी ब्लड को दूर ले जाती है, वेन पास लेकर आती है। गया आर्टरी से है, आया वेन से है, तो आर्टरी से ब्लड को अगर वेन में जाना है तो कुछ ना कुछ कनेक्शन होना चाहिए, और वो कनेक्शन होती है आपकी कैपिलरीज। समझ गए बात को? वेरी गुड, ठीक है। तो वही हुआ कि एक बार हार्ट, ये आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया हार्ट में, हार्ट से गया लंग्स में, लंग्स से फिर ऑक्सीजनेट होकर वापस से हार्ट में आया, हार्ट में आने के बाद फिर ये पूरी बॉडी में चलेगा। तो ये एक ही साइकिल में दो बार आपके हार्ट में आ जाता है ब्लड, ठीक है, ग्रेट। अब ब्लड प्रेशर समझ लेते हैं क्या होता है। तो the force that blood exerts against the wall of a vessel is called blood pressure. खाना बन रहा है, इग्नोर करना, ठीक है, मुझे भी भूख लग रही है <laughs> ठीक। The blood that uh, the force that blood exerts on the against the wall of a vessel is called blood pressure. यानी कि जो आपका ब्लड जो है आपके वॉल्स uh, के अगेंस्ट प्रेशर एक्सर्ट करता है उसको कहा जाता है ब्लड प्रेशर, ठीक है। आर्टरीज में प्रेशर काफी ज्यादा होता है एज कंपेयर टू वेन्स, ठीक है, बहुत बढ़िया। आर्टरीज में प्रेशर जो है वो काफी ज्यादा होता है एज कंपेयर टू वेन्स। इसका लॉजिक तुम खुद थोड़ा समझ सकते हो, नहीं समझ में आता तो एक बार नेट पे देखना, ठीक है। पर मैं चाहता हूँ कि तुम खुद से इसका आंसर फाइंड आउट करो कि इसका आंसर क्या होगा, अगर तुम्हें टाइम मिलता है तो, ठीक है, ग्रेट। तो जब कॉन्ट्रैक्शन होता है उसको कहा जाता है आपका आ, एक second, the pressure of blood inside the artery, एक तो ये ना थोड़ा सा इग्नोर करना उसको, ठीक है। The pressure of blood inside the artery during ventricular systole contraction is called systolic pressure, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन के टाइम इसको कहा जाता है सिस्टोलिक प्रेशर और रिलैक्सेशन के टाइम इसको कहा जाता है डायस्टोलिक प्रेशर, ठीक है। ये रहा आपका, वेरी गुड, ठीक है। अब बात करते हैं लिम्फ की। लिम्फ भी एक छोटा सा आपका टॉपिक है। लिम्फ क्या है बेसिकली? लिम्फ भी एक काइंड ऑफ फ्लूइड ही है। ये है क्या basically? Some amount of plasma, proteins and blood cells escape into the intracellular spaces in the tissues to form lymph. कुछ प्लाज्मा, कुछ प्रोटीन, कुछ ब्लड सेल्स जो है वो एस्केप कर जाते हैं इनटू the intercellular spaces और उसको हम कहते हैं लिम्फ, ठीक है। लिम्फ जो है it is similar to blood plasma, plasma की तरह ही दिखता है वो, ठीक है, पर अगेन ये कलरलेस होता है, इसके अंदर प्रोटीन कम होता है। Lymph drains into lymphatic capillaries which join to form large lymph vessels which open into large larger veins.
फंक्शन ऑफ, इतना सबको ज्यादा मतलब बहुत डिटेल में तुमको जाने की जरूरत नहीं लिम्फ के केस में, जितना बुक में उतना ही देखना, ठीक है, वो मैं तुमको बता ही रहा हूँ। Function of lymph is to carry absorbed digested fat from intestine and it also drains excess fluid from extracellular space back into the blood, ठीक है। तो अगेन लिम्फ का ये बेसिक सा फंक्शन है जो तुम समझ सकते हो। पहला तो ये है कि ये एब्जॉर्ब डाइजेस्टेड फैट को कैरी करने में हेल्प करता है, और दूसरा क्या है, एक्सेस फ्लूइड को जो है वो वापस से ब्लड के अंदर डाल देता है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो यहां तक अब हमने समझ लिया है आपका न्यूट्रिशन पूरा का पूरा, डाइजेशन, सबको सब कुछ समझ लिया हमने, ट्रांसपोर्टेशन तक हमने सब कुछ समझ लिया। अब हम फाइनली समझने वाले excretion, and that is it, आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। ऑलराइट, तो फाइनली अब हम पहुंच चुके हैं सबसे आखिरी टॉपिक के ऊपर जो कि है एक्सक्रीशन। इजी टॉपिक है, इसके अंदर भी ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। स्टार्ट हम करते हैं, एक्सक्रीशन होता क्या है। So it is a biological process by which an organism gets rid of nitrogenous waste products on the body. Body के अंदर कुछ ऐसे नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि बॉडी से बाहर निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये चीजें हमारे लिए हार्मफुल है, तभी तो वो वेस्ट है, ठीक है, इसलिए उसे बाहर निकाल दिया जाता है और हमारे कुछ काम की भी नहीं है। हम समझेंगे एक्सक्रीशन इन ह्यूमंस और हम समझेंगे एक्सक्रीशन इन प्लांट्स, ठीक है। पहले हम समझते हैं एक्सक्रीशन इन प्लांट्स क्या होता है। Waste products of a plant होते क्या क्या है। Oxygen can be looked upon as a waste product of photosynthesis and carbon dioxide a waste product of respiration, whereas water is a waste product of both. एक चीज बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है कि भैया प्लांट्स के अंदर तो रेस्पिरेशन नहीं होता ना, अरे प्लांट्स के अंदर भी रेस्पिरेशन होता है और वैसा ही रेस्पिरेशन होता है जैसे हमको पता है। हाँ, उनको भी ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो छोड़ते हैं। पर दिन के टाइम पे क्या होता है कि वो क्या करते हैं कि जो ऑक्सीजन वो फोटोसिंथेसिस, I am so sorry, ठीक है, हाँ, जो कार्बन डाइऑक्साइड वो फोटोसिंथेसिस रेस्पिरेशन से बाहर छोड़ते हैं, ठीक है, जो कार्बन डाइऑक्साइड वो रेस्पिरेशन से बाहर छोड़ते हैं उसी को वो जनरली क्या करते हैं कि फोटोसिंथेसिस के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। पर रात में क्या होता है, चूंकि रात में सनलाइट नहीं होती तो रात में फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाता है, ठीक है, तो रात को ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो यूटिलाइज नहीं हो पाता है, इसलिए कहा जाता है कि रात के टाइम पे पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है, जो वॉल्यूम है वो ज्यादा है, ठीक है। दिन में क्या होता है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड वो निकाल रहा है बाहर प्लांट, उसमें से मैक्सिमम तो वो खुद ही यूटिलाइज कर रहा है फोटोसिंथेसिस के लिए, ठीक है। तो coming back to the point, अब जैसे कि फोटोसिंथेसिस में क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड को यूटिलाइज किया जाता है और ऑक्सीजन वेस्ट प्रोडक्ट होता है, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि oxygen is a waste product of photosynthesis, ठीक है। सिमिलरली सिमिलरली रेस्पिरेशन में क्या होता है, हाँ प्लांट भी रेस्पिरेशन करता है। रेस्पिरेशन में क्या होता है कि आ, वो कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ता है, ठीक है, तो carbon dioxide is the waste product of respiration, ठीक है, बहुत बढ़िया। और दोनों में ही पानी का लॉस तो होता ही है, तो it can be looked upon as a waste product too, ठीक है। पानी कैसे लॉस्ट होता है, तो ट्रांसपिरेशन के थ्रू।
ऑक्सीजन, वाटर और हमारे कार्बन डाइऑक्साइड की बात तो हो गई। अदर प्रोडक्ट्स क्या क्या है रेस्पिरेशन की, तो जो गम्स होते हैं, रेजिन्स, रबर, लेटेक्स, ये जो अलग अलग पार्ट से आ रहे होते हैं ना प्लांट बॉडी से, ये सब एक्चुअली प्लांट के वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं, पर हमारे लिए बहुत यूजफुल होते हैं। जैसे कि गम्स, रेजिन्स, रबर, लेटेक्स, ये सब हमको पता है ना कि सारे के सारे हम लोग बहुत यूज करते हैं इनको डेली लाइफ में, है कि नहीं, पर एक्चुअल में ये प्लांट के लिए वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है। तो it is what it is, right, very good. अब हम बात करेंगे एक्सक्रीशन इन ह्यूमंस की, ठीक है। तो कौन से कौन से आपके ऑर्गन्स इन्वॉल्व होते हैं, तो हम देख सकते हैं कि skin, liver, large intestine, lungs, kidneys वगैरह सब इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर प्रॉपर तरीके से हम समझेंगे कि होता कैसे है excretion in human beings. Human excretory system consist of a pair of kidneys. हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास पेयर ऑफ किडनीज है, ठीक है। पेयर ऑफ यूरेटर्स है, ये रहे आपके यूरेटर्स, ठीक है। यूरिनरी ब्लैडर है, ये रहा आपका यूरिनरी ब्लैडर, ठीक है। यूरेथ्रा है, ये रहा आपका यूरेथ्रा, ठीक है। तो पेयर ऑफ किडनी है और पेयर ऑफ यूरेटर्स है, तुम देख सकते हो दोनों दो दो हैं, ये दो किडनीज हैं, दो यूरेटर्स हैं। पेयर ऑफ यूरिनरी ब्लैडर कोई नहीं बोलेगा क्योंकि वो एक ही होता है, ठीक है, very good. Kidneys are present on the either side of the backbone in the abdomen, ठीक है। किडनीज प्रोड्यूस यूरिन, हमको पता है किडनी का काम है, किडनी यूरिन प्रोड्यूस करती है, और उसके बाद में जो किडनी ने यूरिन प्रोड्यूस किया है वो इन यूरेटर्स के थ्रू, इनके थ्रू जो है वो आपके ब्लैडर में पहुंचता है, ठीक है। अब ये आपके जो ब्लैडर में पहुंचेगा ये वहां पर स्टोर्ड रहता है, ठीक है, तब तक जब तक एक लिमिट क्रॉस नहीं हो जाती तब तक जब तक आप उसको जो है वो बाहर निकाल नहीं देते हो, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो एक तरीके से तुम समझ सकते हो कि ब्लैडर एक टंकी की तरह काम करता है, वहां पर यूरिन स्टोर होते रहता है until it it is it is disposed, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत सही। तो okay, urine from kidney passes through the ureters into the urinary bladder and remains stored there until it is released through urethra. तो यूरेथ्रा से जो है वो आपका अगेन फाइनली बाहर निकल जाता है यूरिन, ठीक है। तो ये आपका पूरा फंक्शन है। अब ये तो बहुत आसान है कि किडनी में यूरिन बन रहा है, यूरिन बनने के बाद यूरेटर्स के थ्रू वो ब्लैडर में आ रहा है, वहां पर स्टोर्ड है, वहां पर तब तक स्टोर्ड रहेगा जब तक उसको निकाला नहीं जाता। पर मेन मुद्दे की बात तो ये है कि यूरिन फॉर्मेशन होता कैसे है किडनी के अंदर, ठीक है। तो किडनी के अंदर each structural and functional unit of kidney is called nephron, यानी कि आपकी किडनी का किडनी के अंदर जो है वो मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स होते हैं, और ये मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं for the formation of urine. इसमें हम लोग कुछ स्टेप्स देखेंगे, वो हम समझते हैं। तो शुरुआत, ये आपका नेफ्रॉन होता है, ये नेफ्रॉन का एक स्ट्रक्चर है। तो एक नेफ्रॉन आपका ऐसा दिख रहा होता है, ठीक है। ऐसे मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स आपकी किडनी के किडनी के अंदर होते हैं, हाँ किडनी भी बोल सकते हो, पेयर ऑफ किडनी, जो भी आपको बोलना हो, जो कि जो है वो यूरिन प्रोड्यूस करने का काम करते हैं, ठीक है। आप समझते हो होता कैसे। देखो शुरुआत कुछ ऐसी होती है, सीधी सी बात है कि हमको क्या करना है, हमारा मेन मुद्दा ये है, यूरिन मतलब क्या, ये वो फ्लूइड है जो आपकी बॉडी से बाहर निकलेगा जिसके अंदर वेस्ट होगी, जिसके अंदर नाइट्रोजनस वेस्ट होगी। तो इसके लिए पहले ब्लड से वो वेस्ट निकालनी पड़ेगी। तो होता क्या है ना कि बहुत ही हाई प्रेशर से यहाँ पर एफरेंट एट्रियोल से जो है वो बहुत ही बहुत ही हाई प्रेशर से जो है वो ब्लड आता है, ठीक है। अब ये तुम जो स्ट्रक्चर है पूरा देखो एक बार, this is the structure, और पहले हम पढ़ लेते हैं। अल्ट्रा, पहली प्रोसेस हमारी अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, ठीक है। Ultra filtration begins in the nephron in the kidney. Blood travels through a coil structure of capillaries. तो होता क्या है कि बहुत ही हाई प्रेशर से ब्लड यहाँ पर आता है और इन कैपिलरीज के थ्रू जो है वो ट्रैवल करता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। ये जो कैपिलरीज है आपकी, it is surrounded by this Bowman's capsule, ठीक है। ये किसके थ्रू सराउंडेड है? It is surrounded by Bowman's capsule. मुझे लगा पेन हैंग हो रहा है, तो it is surrounded by Bowman's capsule, ठीक है। तो बहुत ही तेजी से, बहुत ही फास्ट प्रेशर से ब्लड आता है और इन कैपिलरीज के थ्रू जो है वो जाके यहाँ से निकल रहा होता है। अब यहाँ पर होता क्या है, ये इतने प्रेशर से आता है कि इसमें से बहुत सारी चीजें जो है वो डिस्पोज हो जाती हैं, ठीक है। लाइक आपका यूरिया हो गया, सॉल्ट हो गया, वाटर हो गया, ग्लूकोज हो गया, एक्सट्रैक्ट हो जाती है, मतलब इन शॉर्ट, ठीक है। जो कि हमारा मेन मुद्दा, हमारा मेन मुद्दा क्या है, हमारा मेन मुद्दा यही है कि हम ब्लड से जो वेस्ट है उसको हम बाहर निकाल दें, ठीक है। तो यहां से क्या हुआ, बहुत ही तेजी से ब्लड आया, इतनी तेजी से आया कि जब वह इसके थ्रू जा रहा था तो उसमें से बहुत सारी चीजें एक्सट्रैक्ट हो गई, बाहर निकल गई, like urea, salt, water, glucose etcetera, ठीक है, बहुत से, है ना, जो कि अब यहाँ पर पहुंच चुकी है, है ना, क्योंकि इतनी तेजी से आई थी तो निकल चुकी है, ठीक है। इसे हम कहते हैं फिल्ट्रेट। जो अभी एक्सट्रैक्ट हो चुका है उसे कहा जाता है फिल्ट्रेट, ठीक है। इस तरीके से याद रख सकते हैं। अब सोचो जरा, यूरिया, सॉल्ट, वाटर, ग्लूकोज, इसमें तुम देखो कि यार कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि गलती से पहुंच चुकी है बाहर, ठीक है, जिनका एक्चुअली हमारी बॉडी को यूजेज है, पर अब इतनी तेजी से ब्लड आ रहा था तो जो कि गलती से है, फिर तुम कह सकते हो कि जो कि बॉडी के लिए रिक्वायर्ड है पर ये भी बाहर उस फिल्ट्रेट में, उस बाहर जिसको हमने एक्सट्रैक्ट किया उसमें पहुंच चुकी है, ठीक है। तो इसको वापस से हमें लेना पड़ेगा ना बॉडी में, क्योंकि अगर ये भी बाहर चली गई तो फिर तो नुकसान हो जाएगा बॉडी का। हाँ, यूरिया जाएगा, बाकी चीजें जाएंगी जो कि वेस्ट है, पर जो वेस्ट है नहीं वो भी अब बाहर निकल चुका है, तो उसको हमें वापस से बॉडी के अंदर लाना पड़ेगा। तो सेकंड प्रोसेस आपकी होती है सिलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन। यहाँ पर जो जो रायता फैल चुका है उसको थोड़ा सा साफ किया जाएगा। कैसे? This reabsorption takes place selectively. इसे सिलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन क्यों कहा जाता है? क्योंकि यार हमें सारा का सारा जो भी फिल्ट्रेट हमारा बना है, ठीक है, जिसके अंदर यूरिया, सॉल्ट, पानी, ग्लूकोज सब कुछ है, उसमें से हमको सब कुछ वापस रीएब्जॉर्ब नहीं करना। जैसे कि यूरिया उसको बाहर फेंकना है हमको, ठीक है, लेकिन ग्लूकोज उसको तो एब्जॉर्ब करना है, इसलिए इसे सिलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन कहा जाता है। जब हम परचेसिंग करते हैं और अगर हमारे सामने दस टी शर्ट्स हैं तो उसमें से हम कोई दो या दो ही खरीदेंगे, फिर एक ही खरीदेंगे, हम काफी सिलेक्टिव होते हैं। वैसे यार रीएब्जॉर्प्शन करते समय जो बॉडी के लिए यूजफुल है सिर्फ उसी चीज को रीएब्जॉर्ब किया जाएगा, बाकी किसी को रीएब्जॉर्ब नहीं किया जाएगा, ठीक है, वेरी गुड।
इसलिए इसका नाम सिलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन है। The reabsorption takes place selectively, allowing substances useful to be reabsorbed. ठीक है, जो बॉडी के लिए यूजफुल है उन्हें रीएब्जॉर्ब किया जाएगा, excluding those not needed by the body. जैसे कि ग्लूकोज हो गए, अमीनो एसिड्स हो गए, ये जो कि जबरदस्ती उस फिल्ट्रेट में पहुंच गए थे उनको वापस से बॉडी जो है वो अपने पास ले लेती है, ठीक है, etcetera and the filtrate are reabsorbed actively, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो तुम देख सकते हो यहाँ पर ये, यहाँ पर ये देखो, ये स्ट्रक्चर में प्लीज ध्यान रखना। ये हमारा हो गया blood waste, blood plus waste chemicals. यहाँ से ये ग्लोमेरुलस से गया, बहुत सारी कैपिलरीज थी, और यहाँ से फिर ये जो है वो क्लीन ब्लड निकल रहा है। अब वो कैसे निकल रहा है तुमको समझाता हूँ। यहाँ पे आपका ब्लड जो है वो आ चुका है, जिसके अंदर यहाँ पर जो फिल्ट्रेट आपका आ चुका है, सॉरी फिल्ट्रेट के अंदर आपके यूजफुल प्रोडक्ट्स भी हैं, ठीक है। तो यहाँ से जब ये नीचे जा रहा है तो क्या होगा कि यहाँ से रीएब्जॉर्प्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रीएब्जॉर्प्शन हो जाएगा। मतलब जो चीज़ें ब्लड के लिए इंपॉर्टेंट थी, ठीक है, जो चीज़ें ब्लड के लिए इंपॉर्टेंट थी वो सारी की सारी वापस ब्लड में चली जाएंगी, ठीक है। देखो तुम जरा, यहाँ से ब्लड आया, बहुत तेजी से, बहुत तेजी से जा रहा था, बहुत बहुत हाई प्रेशर में गया, ठीक है। तो वेस्ट तो निकल गई, लेकिन साथ में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें भी निकल गई। तो देखो यहाँ से अब ये ब्लड जा रहा है, इसने कहा अरे रुको रुको मेरी बात सुनो, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें छोड़ चुका हूँ मैं, मुझे वो वापस कर दो। तो ये ब्लड यहाँ पे आ रहा है, वही यहाँ से जो है जो इंपॉर्टेंट चीजें उसे वापस दे दी जा रही है, ठीक है, बहुत सही है ना। तो ये तुम देख सकते हो, यहाँ से ब्लड आया बहुत तेजी से, अब यहाँ से जो है वो इधर गया, इधर यू ये फिल्ट्रेट जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, यहाँ पर आपका रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है बीच में, ठीक है। अब ये होता है आपका हेनलीज लूप, और यहाँ पर क्या होता है, सॉल्ट और वाटर जो है वो रीएब्जॉर्ब किया जाता है, ठीक है। ये यूट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो है ना वो रीएब्जॉर्ब किया जाता है, ठीक है, बहुत सही। फाइनली ये जो ये सारी कैपिलरी उसके अराउंड इसलिए जा रही है क्योंकि जो रीएब्जॉर्ब जो रीएब्जॉर्प्शन वाली चीजें हैं जिनको रीएब्जॉर्ब करना है वो भी वापस से ब्लड में डालनी है, नहीं तो वो भी बाहर निकल जाएंगी, ठीक है, बहुत सही। तो उन्हें भी ब्लड में डाला जाता है। फाइनली देखो यहाँ से ये पास हो रहा है ऐसे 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 ऐसे, एंड ये यहाँ पर आपका कलेक्टिंग डक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर, मतलब मान लो कि अगर मैं नेफ्रॉन को इस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है, this is your nephron, ठीक है। तो यहाँ पर भी एक नेफ्रॉन है, यहाँ पर भी एक नेफ्रॉन है, ऐसे बहुत सारे नेफ्रॉन्स हैं। ये बहुत सारे नेफ्रॉन्स क्या कर रहे हैं, यूरिन बना बना के बना बना के इस कलेक्टिंग डक्ट में जो है वो डाल रहे हैं, और फाइनली फिर वो जो यूरिन है वो फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो जैसे ये एक नेफ्रॉन है ना, वैसे लाखों नेफ्रॉन इस कलेक्टिंग डक्ट से जो है वो कनेक्टेड होंगे, ठीक है, जो कि यूरिन फॉर्म कर करके इस कलेक्टिंग डक्ट में डाल रहे होंगे, ठीक है। जैसे कि मान लो कि आप दस लोग हो एक क्लास के अंदर, जिनको कहा गया है कि आपको चिट्स बना बना के जो है वो एक बॉक्स के अंदर डालनी है, ठीक है। तो ये रहा बॉक्स और ये रहे दस लोग, एज्यूम कर लो कि दस लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, ठीक है। तो वो सभी चिट बना के इस एक ही बॉक्स में डालेंगे। वैसे ही यहाँ पर क्या हो रहा है कि सारे जो नेफ्रॉन्स है वो यूरिन बना बना के इस कलेक्टिंग डक्ट में जो है वो डालता है, एंड फाइनली आपका जो यूरिन फॉर्मेशन है वो होता है। With that being said, the chapter is over, ठीक है। काफी तेजी से हमने ये चैप्टर किया है, जिसको भी यार डिटेल में लेक्चर समझना है हमने अपलोड कर रखा है, डिटेल्ड और वन शॉट दोनों की सुविधाएं तुम्हारे पास में है। जिस भी बच्चे को बाद में जाके कभी इस चैप्टर का रिवीजन करना होगा तो वो ऐप में जाकर करना, क्योंकि वहां पर डिस्ट्रैक्शन कम होता है। साथ ही साथ में इस चैप्टर की टेस्ट सीरीज आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगी।
मैंने एक चीज नोटिस की कि हमारे एप्लीकेशन के एक लाख इंस्टॉल्स होने वाले हैं, एक लाख installs, which is a very big thing. तो जिसने अभी तक इंस्टॉल नहीं की वो जाकर इंस्टॉल कर लो यार। ऑफकोर्स इंस्टॉल हो रही है तो एप्लीकेशन के अंदर कुछ ना कुछ अच्छा होगा, कुछ ना कुछ बहुत सारी चीज़ तुमको मिल रही होंगी, ठीक है। तो लिंक नीचे जाकर इंस्टॉल कर लेना। With that being said, I hope all of you enjoyed this video. Test series available है, नोट्स अवेलेबल हैं और प्रीवियस ईयर पेपर्स अवेलेबल हैं, एमसीक्यूज अवेलेबल हैं। बुक जिसको भी चाहिए मैंने लिंक दे रखी है नीचे रिकमेंडेशन में, आप जाकर खरीद सकते हैं जो भी आपको लगता है। बस विद that being said, जय हिंद, वंदे मातरम, एंजॉय करो। We will meet in next one, till then good bye.